नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और आप में से कई लोगों का ये भी सवाल रहता है कि अगर हम लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी क्या इन क्लासों को देख सकते हैं? तो बिल्कुल देख सकते हैं। आप लोग अपनी परीक्षा, जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए और आप देखिए कि इससे मुझे नहीं लगता है कि बाहर कोई क्वेश्चंस जाता होगा। और आपने देखा होगा हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं, मध्यकालीन भारत का इतिहास भी कवर किया हुआ है और उसके बाद आधुनिक भारत का इतिहास में हम लोगों ने लास्ट क्लास में भारत में जो राष्ट्रवाद का उदय हुआ, कांग्रेस की स्थापना हुई है, उस पर विस्तार से बात किए हुए थे। और आज की इस क्लास में हम लोग गरमपंथ और नरमपंथ गरमपंथ आंदोलन जो चला है उस पर विस्तार से बात करने वाले हैं, जो 1885 से लेकर 1913 के बीच। और एक बात और बता दूं आपको, इन सभी क्लासों के लिए आपकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो इसी में आपकी सभी क्रम से क्लासें डली रहेंगी और आराम से आप लोग देख सकते हैं। और आज की इस क्लास का अगर हम लोग ओवरव्यू लेना चाहें तो सबसे पहले हम लोग नरम पंथ के बारे में बात करेंगे। और नरम पंथ कहने का मतलब होता है कि अपनी बातें रखना, एक तरह से विनती, आप देखिए हाथ जोड़कर पत्र लिखकर, हिंसा का तरीका ना अपनाना। वहीं अगर हम लोग गर्म पंथ की बात करें तो आप देखिए इसमें हिंसा बारूद की बात होती है और भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु आप लोग पढ़ते होंगे इसमें। तो इस पर बात करेंगे। वो सबसे पहले नरम पंथ में 1885 से लेकर 1905 तक इसकी विचारधारा देखेंगे नरमपंथियों की, इनका उद्देश्य क्या था, इनकी मांगें क्या थी और इनकी कार्यप्रणाली किस तरह से रही है, इनकी कुछ सीमाएं भी रही हैं, उन पर भी बात करेंगे। आलोचना आलोचनात्मक मूल्यांकन भी करेंगे। और ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति नरमपंथियों का दृष्टिकोण क्या था, आप देखिए इस तरह के क्वेश्चंस आपके मुख्य परीक्षा में भी पूछ लेता है, कई बार प्रीलिम्स में भी पूछ लेता है। वहीं गरमपंथी आंदोलन की बात करें 1905 से लेकर 1913 के बीच, इनकी विचारधारा क्या रही है, इनके उदय के कारण क्या रहे हैं, क्या वजह है कि गरमपंथियों को सामने आना पड़ा, इनकी रणनीति क्या थी, इनकी भी कुछ सीमाएं थी, उसका भी मूल्यांकन करेंगे। और ब्रिटिश प्रतिक्रिया, ब्रिटिश जो अंग्रेज थे उनकी प्रतिक्रिया क्या रही है इन पर, उस पर भी बात करेंगे। और गरमपंथियों से जुड़ी आप देखिए कुछ समाचार पत्र भी हैं, पत्रिकाएं हैं, पुस्तकें हैं, संस्थाएं हैं, और गरमपंथ और नरमपंथ में क्या अंतर था उस पर भी बात करेंगे। और इसी क्लास में सूरत अधिवेशन और कांग्रेस में जो फूट हुई 1907 की, उस पर भी बात करेंगे। और स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन भी चलते रहे, बंगाल विभाजन, उदारवादियों द्वारा बंगाल विभाजन का विरोध करना, उग्रवादी राष्ट्रपतियों की राष्ट्रवादियों की गतिविधियां, उनका संघर्ष का नया स्वरूप, इन सब का हम लोग ओवरव्यू ले लेंगे।
आप देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन दो विभिन्न प्रवृत्तियों से प्रेरित था, जिन्हें आप लोग एक तो गरम पंथ कह देते हैं और एक नरम पंथ के नाम से आप लोग जानते हैं। और आज भी आप देखिए कई जगह आप देखते हैं कि आंदोलन चलता है तो बड़े विनम्र तरीके से चलता है, अपनी मांगें रखवाई जाती हैं, बोला जाता है, सरकार के सामने पत्र लिखे जाते हैं। और दूसरी तरफ आपने देखा होगा कि आप देखिए बसों में तोड़फोड़ की जाती है, ट्रेनों को रोका जाता है, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जाता है। इन्हें आप लोग गरमपंथ की कह सकते हैं, गरमपंथी आंदोलन, ठीक है। प्रारंभिक वर्षों में राष्ट्रीय आंदोलन पर naram Dal के नेताओं का प्रभाव था, जिन्हें आप लोग उदारवादी कहा जाता है। इनमें आप देखिए पढ़े लिखे वकील, डॉक्टर, पत्रकार, इंजीनियर और साहित्य के क्षेत्र से संबंधित व्यक्ति सम्मिलित थे। और एक बात और आपको बता दूं, देखिए उदारवादियों को इस बात समझ में आती थी कि अगर हम लोगों ने उग्र तरीका अपनाया तो अंग्रेज हमें दबा देंगे, इसे को कुचल देंगे इस आंदोलन को। इन लोगों ने के आंदोलन का तरीका संवैधानिक था और वे आवेदन प्रार्थना शिष्टमंडल द्वारा अपनी मांग रखते थे और naram Dal के नेता अंग्रेजी शासन के बने रहने और उसके सुदृढ़ पक्ष करने सुदृढ़ करने की पक्ष में थे और उन्हें डर था कि भारत से अंग्रेजों के जाने के बाद अव्यवस्था फैल जाएगी। दूसरी प्रवृत्ति से प्रेरित अथवा गरम दल कहे जाने वाले बेराष्ट्रवादी थे, जिनका उदय 19वीं शताब्दी के अंतिम अथवा 20वीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों में होता है। और यह दल पुराने नेताओं के आदर्श और ढंगों का कड़ा आलोच आलोचक था। और एक कांग्रेस के कुछ तरुण लोग थे जो चाहते थे कि कांग्रेस का ध्येय स्वराज होना चाहिए। यह दल कांग्रेस के आरंभिक 15-20 वर्षों की उपलब्धियों से संतुष्ट थे। अभी भी तो आप देखते हैं समाज में कुछ आप देखते हैं कि जो समझदार होते हैं वो आप देखिए कि अपने हाथ जोड़ करके काम चलाते रहते हैं, और जब उन्हें सफलता नहीं मिलती है तो आप देखते होंगे उन्हीं में से कुछ उग्र हो जाते हैं। आंदोलनों में भी आप लोगों ने ये देखा होगा। और इनका अंग्रेजों की न्याय प्रियता, बराबरी की भावना पर कोई विश्वास नहीं रहा रह गया था। और ये शांतिपूर्ण संवैधानिक तरीकों को शिक्षावृत्ति, भिक्षावृत्ति कहते थे, यानी कि भीख कहते थे। और इनका मानना था कि याचना, प्रार्थना और प्रतिवाद करने की नीति से कुछ हासिल नहीं होने वाला है। और आप देखिए कि शुरू से 1885 से आप देखिए कि 1906-7 तक क्या मिला, कुछ मिला भी तो नहीं है। तो उन्हीं को यही लगा गरम दल के नेताओं को। और गरमपंथी विचारधारा अथवा प्रवृत्ति से प्रेरित प्रमुख नेताओं में Bal Gangadhar Tilak थे, लाला लाजपत राय थे और बिपिन चंद्र पाल थे। ठीक है, तो इन गरमपंथी नेताओं को भी आप लोग याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के चरण देखें तो प्रथम चरण ये 1885 से 1905 उदारवाद का युग कहते हैं आप लोग। द्वितीय 1905 से 1919 एक गर्मपंथियों का युग, और 1919 से आप देखेंगे 1947 तक गांधीवादी युग चलता है।
और नरमपंथी आंदोलन अगर आप देखें तो ये 1885 से 1905 के बीच की बात होती है। और सबसे पहले बात होती है इनकी विचारधारा की, कि आखिर इनकी विचारधारा थी क्या। प्रारंभिक राष्ट्रवादी गरमपंथी आंदोलन की विचारधारा उदारवादी थी और नरमपंथी नेता पर्याप्त पश्चिमी शिक्षा में पले बड़े थे, यानी कि आप देखिए पश्चिमी शिक्षा में को वो जानते थे, उसी से पढ़े थे। और आप देखिए वो एक तरह से पढ़े लिखे डॉक्टर, वकील इसमें आप देखें शामिल थे। और ब्रिटिश संस्थाओं में उनका पूर्ण विश्वास भी था। उन्हें यह भी विश्वास था कि ब्रिटिश धीरे ब्रिटेन धीरे धीरे भारत में लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास में पूर्ण सहयोग देगा। और वे मानते थे कि भारत के लिए अंग्रेजी शासन वरदान स्वरूप है और जिसके माध्यम से भारतीय समाज में शिक्षा, लोकतंत्र, मानववाद, विज्ञानवाद आदि पश्चिमी मूल्यों का प्रसार किया जा सकता है और इस तरह भारत का आधुनिकीकरण संभव हो सकेगा। नरमपंथी आंदोलन के प्रमुख नेता में आप देखें दादा भाई नौरोजी को ब्रिटिश न्यायप्रियता में पूरा भरोसा था और वे कहते थे कि अंग्रेज वास्तव में भारत का भला चाहते हैं, यदि हम कुछ ऊंची आवाज में अपनी बात कहें तो यह निष्फल हो जाएगी। और 1886 के अधिवेशन में अध्यक्ष पद से बोलते हुए उन्होंने ब्रिटिश शासन से होने वाले लाभों को विस्तार से गिनाया भी था। तो कुछ लोगों को लग रहा था कि इनके आने से हमें फ़ायदा मिला है, हमारे यहाँ आप देखिए कि लोकतंत्र की बात हो रही है, शिक्षा की बात हो रही है, मानवता की बात हो रही है, मानववाद की बात हो रही है, विज्ञानवाद की बात हो रही है। और कुछ लोगों को बुराई दिखेंगी, स्वाभाविक सी बात है। आपने सुना होगा एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो उसी आप लोग समझिए। एक दूसरे प्रमुख नेता के गोपाल कृष्ण गोखले और भारत में ब्रिटिश शासन को आवश्यक मानते थे। और आप देखेंगे अंग्रेजी अंग्रेज नौकरशाही कितनी भी ही बुरी क्यों ना हो, परंतु आज केवल अंग्रेज ही व्यवस्था बनाए रखने में सफल है और व्यवस्था के बिना कोई उन्नति संभव नहीं है। और उनका विश्वास था कि यदि अंग्रेज देश छोड़कर चले जाते हैं तो अव्यवस्था उत्पन्न हो जाएगी। ऐसा किसका मानना था? गोपाल कृष्ण गोखले का। और इस तरह से आप देखेंगे कि नरमपंथी विचारधारा ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति राजनीतिक और सामाजिक रूप से सकारात्मक दृष्टिकोण रखती थी, यानी कि पॉजिटिव दृष्टिकोण रखती थी। इसके विपरीत नरमपंथियों का ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति आर्थिक दृष्टिकोण नकारात्मक था। उन्होंने बिना किसी संकोच की यह स्वीकार किया कि ब्रिटेन भारत का आर्थिक शोषण कर रहा है, यानी कि आप देख रहे हैं कि हमें लूट रहा है वो। ये तो उनकी भी समझ में आ रहा था नरमपंथियों की, लेकिन वो उनका कहना था कि आप देखिए कि जो सामाजिक सुधार हो रहे हैं, जो आप देखिए राजनीतिक सुधार हो रहे हैं, ये हमारे लिए ज़रूरी है, ये फायदे वाले हैं। लेकिन दूसरी ओर आप देखेंगे आर्थिक जो शोषण कर रहे हैं अंग्रेज, ये गलत है।
नरमपंथी मानते थे कि ब्रिटिश शासन के दो रूप हैं, वह एक जो ब्रिटेन का लोकतांत्रिक स्वरूप वाला शासन और दूसरा वह जो भारत में है। दूसरे स्वरूप को वह अब्रिटिश शासन, अनब्रिटिश रूल कहते थे और यह शासन अपने साम्राज्यवादी लाभों के लिए भारत का शोषण कर रहा है। और इस शोषण में नौ, नौरोजी, जीवी जोशी, आरसी दत्त आदि ने काफी अध्ययन भी किया। नौरोजी ने धन के निर्गम के सिद्धांत को स्थापित किया और जिसे आधार बनाकर आर्थिक राष्ट्रवाद की नींव डाली गई। और इस, इस सिद्धांत को भी याद रखिएगा, कई बार पूछ लेता है कि किससे जुड़ा हुआ है, दादा भाई नौरोजी से। और नरमपंथियों ने यह भी स्पष्ट किया कि ब्रिटिश शासन उपनिवेशवादी आर्थिक शोषण पर आधारित है और यह निरंतर भारत से ब्रिटेन को एक पक्षीय धन प्रेषण को बढ़ा रहा है और जिसके बदले भारत को कुछ नहीं मिलता है। इसके अनुसार इस धन का निर्गमन व्यापार व अतिरिक्त पूंजी सृजन द्वारा किया जा रहा है और इसी के कारण आप देखें भारत निरंतर गरीब होता जा रहा है। आपने देखा होगा कि कुछ समय तो पहले आप देखिए कि वो हमारे यहाँ व्यापार करने के उद्देश्य से आए और आप देखिए अपने यहाँ से पैसा लाते थे, धन लाते थे व्यापार करने के लिए, लेकिन कुछ समय के बाद आप देखिए कि उनका शासन यहीं स्थापित होने लगा। यहाँ से आप देखिए वो धन कमाते, फायदा कमाते और अपने देश भेज देते। अब यानी कि उन्हें वहाँ से पैसा लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, यहीं से लूटते और यहीं से आप देखिए करते धरते और अपने देश भेजने लगे। और यही आर्थिक शोषण था, मतलब आ कुछ नहीं रहा है, जा ही जा रहा है। नरमपंथियों ने यह स्पष्ट किया कि ब्रिटिश शासन उपनिवेशवादी आर्थिक शोषण पर आधारित है और यह निरंतर भारत से ब्रिटेन को एक पक्षीय धन भेज रहा है और जिसके बलते भारत को कुछ नहीं मिल रहा है। और आपको एक बात और बता दूं, देखिए अंग्रेजों का देखिए एक ही उद्देश्य था, लूटना, आर्थिक शोषण करना। और आप देखिए किस तरह से उन्होंने बदलाव किए। आगे आप देखेंगे कि अब्रिटिश शासन की व्याख्या करते हुए नरमपंथियों का यह भी कहना था कि ब्रिटिश में ब्रिटेन में ब्रिटिश शासन जन सहभागिता, प्रेस व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और तथा नागरिक अधिकारों की प्राप्ति आधारित है। वहीं भारत में ब्रिटिश शासन नागरिकों को इस, इसमें से एक भी अधिकार नहीं देता है और यह उसके नस्लवादी, शोषणकारी, भेदभावपूर्ण दृष्टिकोण को दिखाता है। आप देखिए कि ब्रिटेन में आपको मालूम होगा कि प्रेस थी, यानी कि मीडिया की बोलने की स्वतंत्रता थी और आप देखिए उनके नागरिकों के अपने अधिकार हुआ करते थे, लेकिन भारत में इस तरह का कुछ भी नहीं था। और आप देखिए भारत में जो पद थे बड़े-बड़े, वो आप देखिए कि अंग्रेजों को दे दिए जाते थे, ब्रिटिश के जो लोग थे, अंग्रेज थे, उन्हें दिए जाते थे। भारतीयों को निचले पदों पर रखा जाता था और तरह-तरह से आप देखिए भारतीयों से भेदभाव किया जाता था। हमारे यहाँ अगर कोई मीडिया कुछ बोल रहा है, कोई एजेंसी की स्थापना हो रही, तो आपने देखा होगा उस पर भी प्रतिबंध लगा दिया जाता था। तो इसी की बात हो रही है। और आगे देखेंगे आप लोग कि नरमपंथियों के आंदोलन के उद्देश्य की अगर बात करें तो इनका उद्देश्य भी आप लोग याद रखिएगा। क्रमिक सुधारों के द्वारा ब्रिटेन के अधीन सुशासन की प्राप्ति नरमपंथी आंदोलन का उद्देश्य था और इसके लिए उन्होंने विधान परिषदों के विस्तार और उनकी आधिकारिक अधिकाधिक भारतीय प्रतिनिधि, उनकी शक्तियों में वृद्धि, वाइ, वाइसराय और गवर्नरों की कार्यकारिणी में भारतीयों के प्रतिनिधि की मांग की। यानी कि उन्होंने कहा है विधान परिषदों में विस्तार होना चाहिए और उसमें आप देखिए अधिक से अधिक भारतीयों का प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, भारतीयों को शामिल होना चाहिए, उनकी शक्तियां होनी चाहिए, उन भारतीयों को कुछ शक्तियां मिलनी चाहिए और जो वायसराय था या गवर्नर था उसकी कार्यकारिणी में भी भारतीयों को शामिल किया जाना चाहिए। यही नरमपंथियों की एक तरह से उद्देश्य था और उनकी मांगे थी। नरमपंथी अपने आंदोलन के द्वारा जहां सत्ता व शासन में भारतीयों की भागीदारी बढ़ाना चाहते थे, वहीं देश के शैक्षिक विकास के द्वारा राजनीतिक जागरूकता में वृद्धि करना भी उनका उद्देश्य था। और आप देखिए कि साथ ही अंग्रेजी शासन के सहयोग से देश के आधुनिकीकरण का सपना भी उन्होंने सजोया था। और नरमपंथियों की प्रमुख मांगें देखें अगर आप लोग, और इन मांगों को जरूर याद रखिएगा। राजनीतिक और प्रशासनिक मांगें इनकी क्या थी? इनकी राजनीतिक और प्रशासनिक मांगों में शामिल था अठारह सौ अंठावन की विक्टोरिया घोषणा पत्र के अनुसार सभी भारतीयों को ब्रिटिश नागरिकों के समान अधिकार मिलने चाहिए और भारतीय शासन प्रशासन में भारतीयों की भागीदारी बढ़ाना चाहिए। आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अठारह सौ अंठावन में जो विक्टोरिया का घोषणा पत्र हुआ उसमें ये सब बातें कही गई थी, लेकिन आप देखेंगे कि इसमें लेकिन मिला नहीं था ये जो उसमें बातें कही गई थी। इंग्लैंड में स्थापित सचिव की परिषद को समाप्त किया जाए और उसमें आवश्यक सुधार किए जाए। केंद्रीय एवं प्रांतीय सचिवों की परिषदों की शक्ति बढ़ाई बढ़ाई जाए और न्यायपालिका कार्यपालिका को एक दूसरे से अलग किया जाए। और आप देखेंगे कार्यपालिका और विधायिका में निर्वाचित प्रतिनिधियों की संख्या बढ़ाई जाए। सेना में भारतीयों की कमीशन अफसरों के पद पर नियुक्ति की जाए। कानून कानूनों का निर्माण लोगों की सहमति से किया जाए और स्थानीय संस्थाओं को अधिक शक्तियां प्रदान की जाए। सरकारी नौकरियों में भारतीयों के साथ पक्षपात बंद किया जाना चाहिए, उन्हें समान अवसर प्रदान किए जाए। भाषण संगठन बनाने की स्वतंत्रता और प्रेस को आज़ादी प्रदान की जाए। आज भी आप लोग संविधान का भाग तीन पढ़ते होंगे तो आप देखते होंगे इसमें आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं, आप लोग बोल सकते हैं, आज़ादी है आपके पास। लेकिन आप देखिए वहाँ भी आज़ादी पर प्रतिबंध लग जाता है। बोलने का मतलब ये नहीं कि आप लोग किसी को गाली देने लग जाइए, आपको संगठन की बनाने की छूट मिली हुई है। आप देखिए प्रेस की आज़ादी की बात करती है, आर्टिकल उन्नीस आप लोग पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा, तो उन्हीं की बात की जा रही थी।
आगे आप देखेंगे कि इनकी आर्थिक मांगें क्या थी। औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था के कारण भारत के धन का बहिर्गमन हो रहा है, जिसे रोका जाए। यानी कि भारत, भारत के धन का आप देखिए इंग्लैंड यानी कि ब्रिटेन जा रहा है, उसे रोका जाए। सेना, सेना और नागरिक सेवाओं पर होने वाले खर्च को कम किया जाए। एशिया एवं अफ्रीका में ब्रिटेन के साम्राज्यवादी हितों की पूर्ति के लिए भारतीय संसाधनों के उपयोग को रोका जाए। कृषि के विकास जैसे सिंचाई सुविधाओं, वैज्ञानिक, वैज्ञानिक तकनीक और पूंजी निवेश आदि को प्रोत्साहित किया जाए और भू राजस्व की दर को कम किया जाए। अतिरिक्त कर, नगद कर, पानी कर को समाप्त किया जाए। और आप देखिए भारतीय उद्योगों का विकास किया जाए, इसके लिए कुटीर उद्योग को बढ़ावा दिया जाए, स्वदेशी उद्योगों को संरक्षण दिया जाए और विदेशी निर्मित वस्तुओं पर आयात शुल्क लगाया जाए। आयात शुल्क कहने का मतलब है कि आप देखिए कि कोई वस्तु वहाँ बन रही है, कहाँ, ब्रिटेन में, और आप देखिए वो भारतीय बाजारों में आ रही है, तो आप देखेंगे भारत में वो बहुत सस्ती रहती थी और जितनी हमारे यहाँ आप देखिए किसी वस्तु को लागत लगती थी बनाने में, उससे भी वो सस्ती रहती थी। तो आप देखिए अधिकतर लोग वही खरीदेंगे, तो इससे हमारे यहाँ के जो उद्योग धंधे थे वो भी चौपट हो रहे थे, तो उन्हीं की बात की गई। फिर आप देखेंगे बढ़ती गरीबी और अकालों की जांच की जाए, ये सब बातें कही गई इसमें। नरमपंथी कार्यप्रणाली अगर हम लोग देखें तो नरमपंथी वैचारिक रूप से उदारवादी थे और उनकी रणनीति भी उदारवादी, उदारवादी साधनों पर निर्भर थी। वे क्रांति, हिंसा आदि साधनों के विरोधी थे और उनका अहिंसा व सहयोग में विश्वास था और उन्होंने ब्रिटिश शासन तक अपनी बात पहुंचाने के लिए निम्न तरीके अपनाए। इनमें कौन-कौन शामिल था? अधिवेशन एवं प्रस्ताव। क्या? अधिवेशन एवं प्रस्ताव। प्रत्येक वर्ष के अंत में कांग्रेस का 3 दिवसीय अधिवेशन होता था। जो आप देख रहे हैं अठारह सौ, अठारह सौ पचासी में जो कांग्रेस की स्थापना हुई थी ना, उसी कांग्रेस की बात हो रही है। और आप देखेंगे जिसमें विभिन्न मांगों से संबंधित प्रस्ताव पारित किए जाते थे और इनके माध्यम से शासन का ध्यान राष्ट्रीय हित के मुद्दों की ओर लाने की कोशिश की जाती थी और इनके द्वारा जनता में जागरूकता भी बढ़ती थी और इससे देश के प्रतिनिधियों को एक साथ एक मंच पर इकट्ठा होने का अवसर भी मिलता था। दूसरा आप देखेंगे प्रार्थना पत्र के जरिए राष्ट्रीय हित से जुड़े, जुड़ी मांगों को प्रार्थना पत्र के रूप में उच्च अधिकारियों के पास भेजा जाता था। अपनी ये जो भी समस्याएं बनी हुई हैं, जो मांगे हैं, उन्हें आप एक प्रार्थना पत्र के जरिए आप अधिकारियों को भेजना एक तरह से। फिर आप देखेंगे शिष्टमंडल, कांग्रेस द्वारा शिष्टमंडलों की नियुक्ति की जाती थी, उन्हें गवर्नर के पास भेजा जाता था ताकि उसे प्रेरित कर अपनी मांगें मनवा सके। कई शिष्टमंडल इंग्लैंड भी भेजे गए थे, यानी कि आपके ये प्रतिनिधि मंडल, आपकी कोई मांगे हैं और आप देखें, आप कहेंगे कि इन लोगों को हम भेज रहे हैं और आप देखेंगे वो लोग जाएंगे, बात करेंगे, अपनी मांगे के लिए रखेंगे उनके सामने। तो इंग्लैंड भी गए इस तरह की आप देखिए प्रतिनिधि, तो उन्हीं की बात हो रही है, याद रखिएगा। उसके बाद आप देखेंगे कि इन्होंने समितियों का गठन अठारह सौ नवासी में लंदन में एक ब्रिटिश समिति बनाई गई। अठारह सौ तिरानवे में इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी का गठन किया गया। इसका उद्देश्य ब्रिटिश सरकार और ब्रिटिश संसद का ध्यान भारतीय समस्याओं की ओर खींचना था। समाचार पत्र नेताओं ने अपनी मांगों की ओर सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए समाचार समाचार पत्रों का भी सहारा लिया और समाचार पत्र जनता के एक बड़े हिस्से तक पहुंचते थे और इनका प्रयोग राजनीतिक शिक्षा के प्रसार और राष्ट्रीय जनमत बनाने के लिए भी किया है। किन्होंने? नरमपंथियों ने। और नरमपंथी आंदोलन और ब्रिटिश राज की अगर हम लोग बात करें तो प्रारंभ में अठारह सौ पचासी से सतासी के बीच नरमपंथी आंदोलन के प्रति सरकार की नीति सद्भावपूर्ण रही और इस चरण में कांग्रेस पूर्णता और राजभक्ति का प्रदर्शन करती रही और ब्रिटिश राज को भारत के लिए एक वरदान मानती हुए उसके उसके यहाँ रहने की कामना करती रही। और भारत सरकार ने भी कांग्रेस के साथ सहयोग किया और अठारह सौ छियासी में डफरिन ने कांग्रेस के प्रतिनिधियों के लिए स्वागत समारोह आयोजित किया था और अठारह सौ सतासी में मद्रास के गवर्नर ने भी इसी प्रकार का शिष्टाचार किया था और सरकार, सरकारी अफसरों को कांग्रेस के अधिवेशनों में जाने की छूट दी गई थी। किंतु आप देखेंगे नरमपंथी आंदोलन के दूसरे चरण अठारह सौ अठासी से उन्नीस सौ पाँच में सरकार की नीति प्रतिक्रियापूर्ण हो गई और इसके पीछे कुछ निश्चित कारण थे, क्योंकि आप देखेंगे कि कुछ तो बदलाव करेंगे जब कोई मांगे नहीं मानी जाएंगी। चौथे अधिवेशन अठारह सौ पचासी, अठारह सौ अठासी में तब कांग्रेस के प्रतिनिधि की संख्या में काफी वृद्धि हो गई और कांग्रेस का सामाजिक आधार धीरे-धीरे बढ़ रहा था। वार्षिक सम्मेलन से आगे बढ़कर वह अब एक संगठित पार्टी का रूप लेने लगी थी और उसकी लोकप्रियता बढ़ने बढ़ रही थी। कांग्रेस अब केवल अंग्रेजी पढ़े लिखे लोगों की पार्टी नहीं रह गई थी। प्रतिनिधियों के भाषण में अब देसी भाषाओं का इस्तेमाल शुरू हो गया था। और आप देखें कांग्रेस के मंच से ब्रिटिश शासकों, वायसरायों और गवर्नर की काउंसिल के सदस्य आदि की कटु आलोचना शुरू हो गई और सरकार के प्रयास के बावजूद हिंदू मुस्लिम सहयोग बढ़ रहा था। और अठारह सौ सतासी के अधिवेशन में यह तय किया गया कि यदि किसी भी समुदाय का बहुमत किसी प्रस्ताव का विरोध करता है तो उस प्रस्ताव को अस्वीकार किया जाएगा। अठारह सौ सतासी में बदरुद्दीन त्याजी को अध्यक्ष बनाया गया, यानी कि अब हिंदू मुस्लिम एकता भी बढ़ रही है। अठारह सौ सतासी के अधिवेशन में किसानों का समर्थन पाने के लिए दो पर्चे निकाले गए जो काफी लोकप्रिय भी हुए और इनका बारह प्रादेशिक भाषाओं में अनु-, अनुवाद किया गया। और भाषाओं में, प्रादेशिक भाषाओं में अनुवाद करने का उद्देश्य यही था कि आप देखिए कोई अंग्रेजी में लिखा हुआ है, अब आप सोचिए कि उस क्षेत्र के लोग अंग्रेजी जानते ही ना हो, तो इसलिए लोकल भाषा में उसका अनुवाद किया जाता है। और ह्यूम ने एक पर्चे के द्वारा गांव के मनमाने प्रशासन का पर्दाफाश किया और वीर राघवाचारी ने एक पुस्तक तमिल प्रश्नोत्तरी के द्वारा तत्कालीन लेजिस्लेटिव काउंसिल के ढोंग पर प्रहार किया और इस पत्रिका को तीस हजार प्रतियां बिकी इस पत्रिका की। और आप देखिए जो अंग्रेजों का कुचक्र था, जो शोषण था, उसके बारे में लोगों को बताया जाने लगा।
और इस प्रकार सरकार ने महसूस किया कि उसकी आशा के विपरीत कांग्रेस एक सशक्त राष्ट्रीय आंदोलन की ओर बढ़ रही है और अब उसने कांग्रेस के प्रति कटुतापूर्ण रवैया अख्तियार कर लिया। किसने? सरकार ने। सरकार के बदले हुए रुख की अभिव्यक्ति निम्न प्रकार से थी। क्या थी? कांग्रेस और उसके नेताओं की सार्वजनिक रूप से निंदा की गई और कांग्रेस को राजद्रोह का कारखाना और राष्ट्रवादियों का देशद्रोही गद्दार, अहिंसक खलनायक आदि कहा गया। कांग्रेस को महत्वहीन दर्शाते हुए उसे इसे भारतीय समाज के मुट्ठी भर लोगों की संस्था कहा गया। यानी कि सीधी सी बात है, अभी आप लोग कोई न्यूज़पेपर की बात कर लीजिए, आप देखेंगे कि वो सरकार के खिलाफ कुछ लिखता है, बोलता है, तो आप देखते हैं कि उस पर राजद्रोह का आरोप लग जाता है, उसे गद्दार कह दिया जाता है, देशद्रोही कह दिया जाता था। आप देखेंगे जब तक कांग्रेस उनके साथ मिली हुई थी तो बड़ी उनकी तारीफ की जाती थी कांग्रेस की। तो यही हुआ। सरकारी अधिकारी अधिकारियों कर्मचारियों को दर्शक के रूप में भी अधिवेशनों में शामिल ना होने का आदेश दिया गया। और आप देखेंगे कि संयुक्त प्रांत के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने इलाहाबाद अधिवेशन में बाधा डालने का भी प्रयास किया। फिर आप देखेंगे कि क्या देखेंगे, संयुक्त प्रांत के इसमें बाधा डालने का प्रयास किया। कांग्रेस से समाज के विभिन्न वर्गों को अलग करने का प्रयास किया। सैयद अहमद को मोहरा बनाकर मुसलमानों को कांग्रेस से दूर करने की कोशिश भी की। और अहमद ने कांग्रेस का विरोध करने के लिए मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस और यूनाइटेड पेट्रियाटिक एसोसिएशन नामक दो संगठन भी बनाए, यानी कि फूट डलो राज करो की नीति यहाँ भी दिखाई जाने लगी। और आप देखेंगे, क्या देखेंगे कि परंपरागत सामंतवादी और बुद्धिजीवी वर्ग को भी कांग्रेस से अलग करने का प्रयास किया गया। और इसके लिए राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद जैसे लोगों को संगठन बनाने के लिए प्रेरणा और सहयोग किया गया। और प्रतिनिधियों के बीच क्षेत्रवाद, जातिवाद आदि को भड़काने का प्रयास भी किया गया। बनर्जी, गोखले, नौरोजी और रनाडे के बीच भी फूट डालने की कोशिश की गई। जो आप देखिए वो नेता थे उनके बीच भी फूट डालने की कोशिश की गई। राष्ट्रवादी दृष्टिकोण के विचार विकास से समाचार पत्रों की भूमिका को समझते हुए उन पर अंकुश लगाने के लिए अठारह सौ पंचानवे में समाचार पत्रों की स्वतंत्रता को कम करने वाले कानून बनाए गए। राष्ट्रवाद के विकास में शिक्षा को सहयोगी मानते हुए शिक्षण संस्थाओं पर नियंत्रण का प्रयास किया गया और 1903 के विश्वविद्यालय अधिनियम को इसी रूप में देखा जा सकता है। किसी भी तरह से वो कांग्रेस को महत्वहीन करना उनका उद्देश्य बन गया था। और आप देखेंगे कि यदा कदा उदारवादियों को सुधारों का लालच लालच भी दिया गया। अठारह सौ बानवे के अधिनियम के द्वारा केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों की संख्या में वृद्धि पहले छः से और दस और फिर आप देखेंगे बाद में दस से बढ़ाकर सोलह कर दी। और उद्देश्य यह था कि अधिक मुखर नेताओं को संवैधानिक राजनीति के दायरे में लिया जाए और जहां भी भाषण के द्वारा अपने असंतोष को बाहर निकालते रहें और जुझारू राष्ट्रवादी आंदोलन की ओर उन्मुख ना हो सके।
नरमपंथ नरमपंथी आंदोलन की कुछ सीमाएं भी हैं, इन सीमाओं को भी देख लीजिए। नरमपंथियों की अगर हम लोग सीमाओं की बात करें तो अधिकांश पश्चात शिक्षा प्रणाली के द्वारा शिक्षित हुए थे। ये सभी आप देखिए इसमें जो नरमपंथी नेता शामिल थे, ये आप देखिए कि पश्चात शिक्षा में पले पड़े थे और उनका पश्चात विचारधारा में विश्वास था, उनका बेटे संस्थाओं, न्याय प्रणाली आदि में विश्वास था और भारत में आधुनिकता के अभाव को ध्यान में रखते हुए वे ब्रिटिश शासन को, जिसके द्वारा अंततः भारत में आधुनिकता आनी थी, देवीय उपहार समझते थे, यानी कि ऊपर वाले का उपहार। और इसी प्रकार नरमपंथी साम्राज्यवादी ब्रिटेन के वास्तविक चरित्र को समझने में वो असफल रहे और उनकी यह नासमझी औपनिवेशिक अर्थतंत्र को समझ लेने के बाद भी बनी रही। उन्होंने औपनिवेशिक अर्थतंत्र को तो समझ लिया, पर वे यह नहीं समझ पाए कि ब्रिटिश ब्रिटेन इनमें इसमें कोई बुनियादी परिवर्तन नहीं करने वाला है, क्योंकि वैसा कराने कराना उसके साम्राज्यवादी हितों के विरुद्ध होगा। उनका यह विश्वास बना रहा कि देर सबे ब्रिटेन ब्रिटेन भारत के आर्थिक शोषण को बंद कर देगा, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। नरमपंथियों का संकुचित सामाजिक आधार उनकी दूसरी बड़ी सीमा थी, कमी थी। उनकी उनके विचार में चूंकि जनता अशिक्षित व अचेतन थी, यानी कि जागरूक नहीं थी, पढ़ी लिखी नहीं थी, तो वह साम्राज्यवाद के विरुद्ध लड़ने में अक्षम थी और यह उनकी भारी भूल हुई थी। उन्होंने केवल जनता के राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक पिछड़ेपन को ही देखा। साम्राज्यवाद से लड़ने के लिए सबसे जरूरी तत्व साहस और त्याग, जो जनता के पास ही मिलते हैं। बाद के दौर में आप देखेंगे सिद्ध भी हुआ ये, और राष्ट्रीय आंदोलन की सच्ची वाहक आम जनता ही है। और इसके विपरीत नरमपंथी आंदोलन का सामाजिक आधार वकील, डॉक्टर, पत्रकार, अध्यापक, व्यापारी और भूमिपतियों तक ही सीमित रहा ये। और किसान एवं मजदूर बरक बरक तक कांग्रेस की पहुंच नहीं थी इस समय तक। और यह यही नहीं, ह्यूम ने जब किसानों से जुड़ी मांगों को कांग्रेस के एजेंडे में लाना चाहा तो उसका भी विरोध किया गया था। इसके अलावा आप देखेंगे द्वारकानाथ गांगुली ने काफ़ी खतरा उठाकर असम के चाय बागान मजदूरों की स्थिति का अध्ययन किया, परंतु कांग्रेस ने इसे स्थानीय मुद्दा बताकर पल्ला झाड़ दिया। यानी कि आप देखिए इसके नरमपंथियों के उद्देश्य सीमित थे और इसमें कम ही लोग आप देखिए पढ़े लिखे लोग एक तरह से शामिल थे। किसान इससे छूटे हुए थे, मजदूर इससे छूटे हुए छूटे हुए थे। अपनी मांगों को मनवाने के लिए अपनाई गई कार्यप्रणाली नरमपंथी राजनीति की एक अन्य कमी थी। वर्ष में एक बार केवल तीन दिवसीय अधिवेशन होता था और उसके बाद प्रतिनिधियों के बीच कोई संपर्क नहीं रहता था। पार्टी के बजाय कांग्रेस का स्वरूप एक सम्मेलन जैसा था और कांग्रेस का कोई संगठनात्मक ढांचा भी नहीं था, न ही उसके पास कोई रचनात्मक कार्यक्रम थे और अधिवेशनों में प्रस्ताव पास कर इतिश्री कर ली जाती थी। एक तरह से आप देखिए कि आज की राजनीतिक पार्टियों को आप लोग समझ सकते हैं, अभी वर्तमान पार्टियों को, कि आपने देखा होगा कि चुनाव आता है उसी समय आप देखेंगे चुनाव लड़ने चली जाती है, बाकी पाँच साल आपको दिखाई नहीं देंगे और उसका रिजल्ट भी उन्हें सामने रहता है, हार जाती है।
और संगठन और सामाजिक आधार की संकीर्णता के कारण कांग्रेस के प्रस्ताव, प्रार्थना पत्र, शिष्टमंडल आदि प्रभावहीन सिद्ध होते। अखबारों की पहुंच अखबारों की पहुंच शिक्षित समुदाय तक ही थी और किसी ठोस कार्यक्रम के अभाव में संपादकीय केवल राजनीतिक उपदेश भर साबित होते। और फिर आप देखेंगे कि अधिकांश राजनेताओं के लिए राजनीतिक एक अंशकालीन गतिविधि थी और यानी कि पार्ट टाइम। और इनमें से बहुत से लोग पेशेवर वर्गों से आते थे, वे अपने पेशे में सफल थे और उनके पास राजनीति के लिए समय की कमी होती थी। वाचा ने नौरोजी से एक बार शिकायत की थी कि फिरोज शाह मेहता और तेलंग अपने अपने व्यवसायों में व्यस्त हैं और उनके पास राजनीति के लिए समय नहीं है। और अधिकांश नेताओं की जीवन शैली अंग्रेजी थी और इसलिए अंग्रेजों के प्रति उनका दृष्टिकोण दोहरा था और वे उनकी कुछ नीतियों की आलोचना करते थे, जबकि आमतौर पर ब्रिटिश शासन के वो भारत के लिए वो लोग अच्छा मानते थे। 1901 के अधिवेशन में एक कांग्रेसी जे घोषाल ने गांधी जी से कहा था कि वे अपनी कमीज के बटन बंद कर लें। अंग्रेजी जीवन शैली के प्रति लगाव था ये। और मेहता रेल के विशेष डिब्बे में यात्रा करने और नारायणी अपने साथ नौकरों की फौज लेकर चलते थे अभिजात जीवन शैली के प्रति। अब हम लोग नरमपंथी जो आंदोलन था इसकी आलोचना की जाती है, तो आलोचनात्मक मूल्यांकन देख लेते हैं। और अगर आप लोगों ने स्टेट PCS और सिविल सर्विस के मुख्य परीक्षा के क्वेश्चंस पेपर देखे होंगे तो आप देखते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस डायरेक्ट ही बन जाते हैं आपकी परीक्षा में। तो सर्वप्रथम नरमपंथी नेताओं ने ब्रिटिश वैचारिक प्रभुसत्ता को चुनौती दी और जिसको आधार बनाकर वे लगातार शासन करते आ रहे थे। और वैचारिक प्रभुसत्ता पैक्स ब्रिटानिका के सिद्धांत के अनुसार भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना भारतीय समाज की जड़हीनता, असभ्यता और अंधकार युग की समाप्ति हेतु हुई। और नरमपंथी राष्ट्रवादियों ने इस सिद्धांत को चुनौती दी और स्पष्ट किया कि ब्रिटिश समाज का वास्तविक उद्देश्य भारतीय उपनिवेश का आर्थिक दोहन करना है। और नरमपंथी नेताओं ने धन के बहिर्गमन सिद्धांत की व्याख्या कर, करके आर्थिक राष्ट्रवाद की नींव डाली। और इस प्रकार आप देखेंगे ब्रिटिश साम्राज्य की ब्रिटिश साम्राज्य की वैधानिकता पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया और जिसके कारण लोगों के सम्मुख ब्रिटिश राज का वास्तविक व शोषणकारी चरित्र उजागर हुआ। और आगे चलकर इसी का इसी आधार पर गांधी जी ने भारतीयों के कल्याण हेतु शासन करने का प्रचार करने वाली ब्रिटिश नैतिकता को चुनौती दी। और इसके अलावा उन्होंने भारतीयों में राजनीतिक चेतना का विकास किया और राजनीतिक शिक्षा के माध्यम से लोगों को देश की समस्याओं से अवगत कराया और लोकतांत्रिक सिद्धांतों जैसे स्वतंत्रता, समानता और प्रशासन में जनता की भागीदारी आदि का प्रचार करके जनमत का निर्माण किया। और इसके कारण आगे चलकर अखिल भारतीय स्वरूप वाले राष्ट्रीय आंदोलनों का विकास हुआ।
और इस अखिल भारतीय आधार का को नेतृत्व व संगठन देने का कार्य नरमपंथी नेताओं के द्वारा ही किया जाना था। और एक बात और जान लीजिए, आप लोग देखिए, जो भी समुदाय हो, जो भी वर्ग हो, जातियां हो, धर्म के लोग हो, आगे चलकर आप देखिए कि उन्हें समझ में ये बात आ चुकी थी कि उनका शोषण हो रहा है। शोषण का तरीका अलग हो सकता है, किसी का किसी तरह से, किसी का किसी तरह से, लेकिन शोषण जरूर किया जा रहा है अंग्रेजों के द्वारा। औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था द्वारा भारतीय संसाधनों का प्रयोग अपने हितों में करने पर आपत्ति जताई और इसी संदर्भ में ब्रिटेन की आक्रामक विदेश नीति का विरोध किया। और इसके दो परिणाम हुए। पहला, भारतीय सैनिकों के बीच राष्ट्रवादी चेतना का विस्तार हुआ और भारतीय आंदोलन के प्रति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहानुभूति प्रकट हुई। और इसके अलावा राष्ट्रीय आंदोलन में उनके योगदान को हम निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर समझ सकते हैं। इसमें आप देखेंगे नरमपंथियों के प्रयास के कारण ही सरकार द्वारा भारतीयों की समस्याओं पर ध्यान दिया गया और उसके समाधान का प्रयास किया गया। जैसे अठारह सौ छियासी में भारत में लोक सेवा आयोग की स्थापना और अठारह सौ बानवे में आप देखेंगे का एक्ट जिसके द्वारा भारतीयों को बजट पर चर्चा का अधिकार दिया गया और अठारह सौ तिरानवे में बेलवी आयोग का गठन जिसका उद्देश्य भारत में हो रहे अपव्यय के नियंत्रण पर बल देना था। एक बात और आपको याद रखना चाहिए, इस तरह के जो एक्ट आए हुए हैं, आप देखिए जो संस्थाएं बनी हैं या आयोग आए हुए हैं, कमेटी बनी हुई है, किस उद्देश्य से उस कमेटी का गठन हुआ, कब हुआ, ये सभी फैक्ट आप लोग जरूर याद रखिएगा। और नरमपंथी आंदोलन का सबसे महत्वपूर्ण योगदान यह था कि इसने राष्ट्रीय आंदोलन के धर्मनिरपेक्ष स्वरूप पर बल दिया और जिसके परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय आंदोलन में सभी वर्गों ने बढ़ चढ़कर विदेशी विदे, विदेशी सत्ता के खिलाफ संघर्ष में भाग लिया। परंतु इन उपलब्धियों के बावजूद नरमपंथी आंदोलन की कुछ सीमाएं थी जो राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न रूप से प्रकट हुई। आप देखिए, कोई सी कोई भी आंदोलन चलता है तो उसके फायदे भी रहते हैं, कुछ नुकसान भी रहते हैं, दोनों पहलू आप देख लो देखते हैं। तो इसमें सीमाएं क्या रही हैं? नरमपंथियों का ब्रिटिश साम्राज्यवाद और उसकी उदारवादी ब्रिटिश संस्थाओं, न्याय न्याय प्रणाली आदि में पूर्ण विश्वास था और इस वे इस मिथ्या अवधारणा से ग्रसित थे कि ब्रिटिश शासन भारत में एक देवीय उपहार है, यानी कि ऊपर वाले का उपहार है। और इस कारण से नरमपंथी ब्रिटिश शासन के वास्तविक स्वरूप व उसके उपनिवेशिक उद्देश्यों को समझने में असफल रहे और उन्होंने ना तो जनता में अपना विश्वास बनाया और ना ही आंदोलन का सामाजिक आधार विकसित किया। और आप देखिए कि नरमपंथी काफ़ी हद तक अंग्रेजों की मदद भी करते थे।
और उनकी मांगें मुख्यतः अभिजात वर्गीय थे, जैसे भारतीय शासन में सहभागिता, प्रशासन का भारतीयकरण होना चाहिए। उन्होंने जनता की साधारण समस्याओं की ओर ध्या, कोई ध्यान नहीं दिया और इस कारण वे बहुत साधारण मांगें भी मनमाने में असफल रहे। और आप देखिए कई विद्वानों ने ये कहा भी है कि आप देखिए शुरुआत में कांग्रेस पढ़े लिखे लोगों का ही समूह थी, कुछ लोगों का। उनकी मांगें मुख्यतः भिक्षावृत्ति के सिद्धांत पर आधारित थी, यानी कि अब हम हम आपसे मांग रहे हैं, अगर दे दो तो अच्छी बात है, नहीं दो तो कोई बात नहीं है। और जिसकी ओर सरकार ने कोई ध्यान नहीं दिया और शीघ्र ही जनता का इन, इनसे मोह भंग हो गया। और अभिजात जात वर्गीय मांगों पर व शिक्षित वर्ग की ही भागीदारी के कारण उन्होंने कांग्रेस को तृणमूल तृणमूल तक पहुंचाने का प्रयास नहीं किया और जिससे कि ग्रामीण क्षेत्र इससे अलग थलग ही बना रहा और इसका स्वरूप अखिल भारतीय नहीं हो पाया और परिणाम स्वरूप यह असशक्त आंदोलन ही बना रह गया। शुरुआत में उदारवादी नेता कर्मशील ना होकर केवल विचारशील थे और राष्ट्रीय हितों की पूर्ति हेतु उन्होंने कभी भी सरकार के विरोध का प्रयास नहीं किया और साथ ही नरमपंथी नेता मुख्यतः पेशेवर वर्ग से आते थे और जिसके लिए राष्ट्रीय आंदोलन कुछ समय का कार्य था। कितने? कुछ समय का कार्य था। और ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति नरमपंथियों का दृष्टिकोण क्या था ये भी देख लीजिए। तो नरमपंथी राजनीतिक सामान्यतः भारत के उच्च सामाजिक वर्ग के ऐसे लोग थे जिन्होंने अंग्रेजी में उच्च शिक्षा प्राप्त की थी, यानी कि आप देखिए कि अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त किए हुए थे और उन्हीं की तरह हद तक काफी हद तक सोचते से समझते थे। अंग्रेजी शिक्षा के कारण ये पश्चिमी पश्चिम के आधुनिक लोकतांत्रिक मूल्यों से परिचित हुए थे और इन पर इनकी गहरी आस्था थी और उनके अनुसार भारतीय समाज जड़ था और इसकी जड़ता दूर करने हेतु आधुनिक शिक्षा बहुत आवश्यक है। और इस प्रकार के अंग्रेजी शासन को भारतीय समाज के आधुनिकीकरण हेतु आवश्यक मानते हुए अच्छा मानते थे और आधुनिक लोकतांत्रिक मूल्यों में आस्था होने के कारण वे जन सहभागिता पर बल देते थे और लेकिन साथ ही वे इसकी इसकी प्राप्ति क्रमिक रूप से ही चाहते थे, एकाएक नहीं चाहते थे और इस प्रकार वे ब्रिटिश साम्राज्यिक नीति के समान ही सोचते थे। और एक बात वो जानते थे कि अगर आप देखिए हिंसा फैलाई तो एक मिनट में आप सभी जानते हैं कि दबा दिया जाएगा। अभी हाल ही में आपने देखा है तीन कृषि कानून आए हुए थे हमारे देश में और आपने देखा एक लंबे समय तक किस वो किसान आंदोलन चला और बड़ी शांतिप्रिय तरीके से चला। तब आपने देखा है कि उस आंदोलन को सफलता मिली और सरकार को तीनों कृषि कानून वापस लेने पड़े। अब वो सही थे गलत थे कृषि कानून, ये अलग डिबेट है, लेकिन आपने देखा है शांतिपूर्ण तरीके से चला। अगर आप सोचिए कि हिंसा फैलाते तो आपने देखा देखते कि दो मिनट में दबा दिया जाता आंदोलन को। नरमपंथियों को ब्रिटिश शासन के न्यायवादी स्वरूप पर अतिशय विश्वास था और उनके अनुसार ब्रिटिश शासन का वास्तविक स्वरूप उदारवादी लोकतंत्र पर आधारित था, यानी कि वो इंग, इंग्लैंड को ब्रिटेन को पढ़ रहे थे, समझ रहे हैं। और वहां आप देखिए कि कानून का शासन था, लोगों को अधिकार मिले हुए थे, बोलने की स्वतंत्रता थी, प्रेस की स्वतंत्रता थी और इसमें कानून का शासन, जैव सहभागिता, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, मानवीय मूल्यों का प्रसार आदि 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 पाए जाते थे। और उनके अनुसार ब्रिटिश शासन एक दिवस देवीय शासन है। और लेकिन वह यह भी मानते थे कि भारत में ब्रिटिश शासन का स्वरूप अब्रिटिश शासन है जो अपने साम्राज्यवादी लाभों हेतु भारत का शोषण कर रहा है। और इस शोषण को उन्होंने अपने धन के निर्गमन सिद्धांत द्वारा आर्थिक राष्ट्रवाद की नींव डालकर उजागर किया। और नरमपंथियों ने यह स्पष्ट किया कि ब्रिटिश शासन उपनिवेशवादी आर्थिक शोषण पर आधारित है और यह निरंतर भारत से ब्रिटेन को एक पक्षीय धन प्रेषण को बढ़ा रहा है और जिसके बदले भारत को कुछ नहीं मिलता है। इसके अनुसार यह धन का निर्गमन व्यापार व अतिरिक्त पूंजी, क्या अतिरिक्त पूंजी पूंजी सृजन द्वारा किया जा रहा है और फलस्वरूप भारत निरंतर गरीब होता जा रहा है। आप देखें सोने की चिड़िया भी तो कहते थे आप लोग। नरमपंथियों ने यह भी कहा कि ब्रिटेन में ब्रिटिश शासन जन सहभागिता, प्रेस व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता व नागरिक अधिकारों की प्राप्ति पर आधारित है। वहीं भारत में ब्रिटिश शासन नागरिकों को इसमें से एक भी अधिकार नहीं देता है और यह उसके नस्लवादी व शोषणकारी भेदभावपूर्ण दृष्टिकोण को दिखाता है। और नरमपंथियों के नेताओं के प्रमुख कौन कौन थे इसमें नरमपंथियों में? एक तो आप देखेंगे दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता, मदन मोहन मालवीय, दीन दीनशा वाचा। एक बात और बता दूं आपको, इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है कि आपसे दे देगा कि नीचे दिए गए इनमें से नरमपंथी नेता कौन कौन से थे, तो ये नाम जरूर याद रखिएगा। या आप लोग आंसर राइटिंग करते हैं उस समय भी ये नाम को वहां लिख सकते हैं। उदारवादी संवैधानिक तरीके, प्रार्थना पत्र, प्रतिवेदन, स्मरण पत्र, शिष्टमंडल द्वारा भारत की स्वतंत्रता प्राप्त करना स्वतंत्रता प्राप्त करना चाहते थे उदारवादी। अपनी मांगे मनवाने के उद्देश्य से दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में अठारह सौ सतासी में ब्रिटेन में भारतीय सुधार समिति की स्थापना की गई थी। कब? अठारह सौ सतासी में। अठारह सौ अठासी में विलियम डिग्बी की अध्यक्षता में लंदन में ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया की स्थापना की गई। उदारवादियों के आंशिक दबाव के परिणाम स्वरूप अठारह सौ बानवे का भारतीय परिषद अधिनियम पास हुआ और जिसके द्वारा निर्वाचित स्थानीय निकायों को कुछ अधिकार प्रदान किए गए। राष्ट्रीय आंदोलन के प्रथम चरण में कांग्रेस का स्वरूप धर्मनिरपेक्ष दल रहा और नरमपंथी नेता दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहा गया। तो ये नाम भी याद रखिएगा, दादा भाई नौरोजी को नाम दिया गया। कर्जन ने कांग्रेस पर टिप्पणी करते हुए कहा कि कांग्रेस का महल भरभरा रहा है और भारत में रहते हुए मेरी अंतिम इच्छा है कि मैं इसमें शांतिपूर्ण मृत्यु में सहयोग कर सकूं। ये आप देखिए कई बार कथन देता है, दे देता है और पूछ लेता है कि ये किसने कहा था, तो कर्जन ने कहा था, टिप्पणी की थी कांग्रेस पर। ब्रिटिश सरकार के उकसाने पर कांग्रेस का विरोध करने के लिए अठारह सौ अट्ठासी में सर सैयद अहमद खान ने एंग्लो मुस्लिम डिफेंस एसोसिएशन की स्थापना की थी। कब? अठारह सौ अट्ठासी की बात है ये, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
उसके बाद आप देखेंगे क्या देखेंगे, गरमपंथी आंदोलन आता है नरमपंथियों के बाद, और ये 1905 से 1913 के बीच की बात है। यानी कि आप देखिए कि इनकी समझ में आ गया कि हाथ जोड़ने से, भीख मांगने से कुछ नहीं मिल रहा है। फिर आप देखिए छुड़ाइए, ज़बरदस्ती करिए। आप देखते हैं ना कि कोई अगर कोई भीख भीख भिखारी है, वो भीख मांग रहा है, कोई ना दे तो आप देखिए फिर उसे ही लूट ले, तो उसी की बात हो रही वैसे ही। गरमपंथी आंदोलन, इसकी विचारधारा की बात करें तो गरमपंथी विचारधारा के अनुसार ब्रिटिश शासन का स्वरूप अनैतिक था, जो आर्थिक और सांस्कृतिक शोषण पर आधारित था। और जहां आर्थिक शोषण से भारत में दरिद्रता बढ़ती जा रही थी, वहीं सांस्कृतिक शोषण द्वारा पश्चिमी मूल्यों यथा व्यक्तिवाद, भौतिकवाद के आरोपण से आरोपण से भारतीयों का भौतिक पतन भी हो रहा था। और गरमपंथियों के अनुसार अंग्रेजी पढ़ने वाले ऐसे लोग जो नौकरी के लिए अंग्रेजी शिक्षा ग्रहण करते हैं, वे अंग्रेजी साहित्य में मौजूद जनतांत्रिक और राष्ट्रीय मूल्यों को तो आत्मसात नहीं कर पाते हैं, उल्टे पश्चिमी लोगों की जीवन शैली की नकल करने लग जाते हैं और इस प्रक्रिया में वे भारतीय जीवन शैली को नकारते हैं। ये आप देखिए Bal Gangadhar Tilak साहब हैं। पश्चिम का सब कुछ श्रेष्ठ है, यह विचार उनके अंदर दृढ़ हो जाता है। नरमपंथियों के अंदर जो पढ़े लिखे होते हैं, आप देखिए कि क्या अंग्रेजी शिक्षा लिए रहते हैं और इस प्रकार वे मानसिक रूप से पश्चात संस्कृति के गुलाम हो जाते हैं। और गर्मपंथियों का विचार था कि जब तक युवा वर्ग को इस मानसिक गुलामी गुलामी से मुक्ति नहीं दिलाई जाएगी, तब तक साम्राज्यवाद का मुखर विरोध संभव नहीं है। और गर्मपंथी राजनीति के उदय के कारण अगर हम लोग देखें कि आखिर इनका उदय कैसे हुआ, तो आप देखेंगे राष्ट्रीय कारक, इसमें कांग्रेस की उपलब्धियों से निराशा। आप देखेंगे अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना के बाद अपने संपूर्ण नरमपंथी आंदोलन की अवधि 1905 तक में कांग्रेस की उपलब्धियां अल्प कम ही रही हैं। और अब यह स्पष्ट भी हो गया था कि प्रार्थना और प्रस्तावों के द्वारा कुछ भी नहीं मिलने वाला है। और नरमपंथी आंदोलन के आखिरी दौर में गोखले और लाला लाजपत राय ने भारतीय समस्याओं से ब्रिटेन को अवगत कराने के लिए कई बार लंदन की यात्रा की, लेकिन वो असफल हो जाते हैं। और स्वयं गोखले ने भी महसूस किया कि इन उपायों से कुछ नहीं होने वाला है। और कांग्रेस का युवा वर्ग पुरानी पीढ़ी की कार्यप्रणाली से असंतुष्ट था। वह कांग्रेस के अधिवेशनों को छुट्टियों का मनोरंजन और वार्षिक राष्ट्रीय मेला ही मानता था। अभी भी हमारे समाज में आप देखिए जो बूढ़े पुराने होते हैं वो आप देखते हैं कि लड़ाई की बात नहीं करते हैं, वो समझाते हैं। जो युवा वर्ग होता है वो आप कहता है कि ज़बरदस्ती छीन लेंगे, ये कर लेंगे, तो उसी जैसी हाल हुई। अंग्रेजी राज की वास्तविक प्रकृति का उजागर होना भी इसमें कारण है। इसमें आप देखेंगे दादा भाई नौरोजी की पुस्तक Indian poverty and unbritish rule in India 1901 में आई थी। आरसी दत्त की पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया 1901 के द्वारा यह तथ्य स्थापित किया गया कि ब्रिटेन राजनीतिक ब्रिटेन राजनीतिक आधिपत्य के बल आधिपत्य के बल पर भारत का आर्थिक शोषण कर रहा है और इन, इनके अध्ययनों ने श्वेत व्यक्ति के भारत भार के सिद्धांत की धज्जियां उड़ा दी। अंग्रेज कहते थे कि हमें आप लोगों का भार है, एक तरह से आप समझ रहे हैं। और सुरेंद्रनाथ बनर्जी, दिनशा वाचा, गोखले मालवीय आदि अन्य नेताओं ने विभिन्न तथ्यों के सहारे यह बात सामने रखी कि ब्रिटिश राज का वास्तविक स्वरूप शोषक का था। और इसमें आप देखिए भारतीय, भारत की आर्थिक दुर्वस्था। 19वीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में भारत की आर्थिक स्थिति अत्यंत खराब हो गई। और इसी समय आप देखेंगे अठारह सौ छियानवे से संतानवे और 1899 से 1900 में देश में भीषण अकाल पड़ा। महाराष्ट्र में लोग में प्लेग का प्रकोप हुआ, इनसे लाखों लोगों की मौत हुई, भूखमरी आई। और अकाल की स्थिति में एक और आप देखेंगे सरकारी सहायता नगण्य थी और दूसरी ओर अनाज का इंग्लैंड और यूरोप को निर्यात जारी रहा। और इसे बढ़कर 1902 में एक भव्य दरबार आयोजित किया गया जिसमें देसी नरेशों को पदवियां बांटी गईं और इन घटनाओं ने ब्रिटिश राज की हृदयहीनता को स्पष्ट कर दिया। आप देखिए कि वर्तमान दौर को ले लीजिए, मुझे लगता है कि आप लोग किसी भी उदाहरण को किसी भी तरह से फिट करके समझ सकते हैं, कोई गल, गलत नहीं है। अब आप देखिए वर्तमान सरकार को आप समझिए, आप सोचिए कि गरीबी है, भुखमरी हो और हमारे यहाँ जो अनाज हो उसका निर्यात किया जा रहा हो, आप देखिए बाहरी देशों को भेजा जा रहा हो, देश के लोग मर रहे हो, आप सोचिए परेशान हो, तो आप समझ जानते हैं कि जो देश के लोग होंगे उनमें गुस्सा आएगा ही, असंतुष्ट होंगे ही, वो आंदोलन विद्रोह करेंगे ही। तो ये भी उसी समय उस समय ऐसा हुआ। पश्चात संस्कृति का बड़ा बढ़ता प्रभाव, अंग्रेजी शिक्षा पाने वाले बहुत कम लोग ऐसे थे जो अंग्रेजी साहित्य में निहित जनतांत्रिक और राष्ट्रीय चिंतन के मूल्यों को आत्मसात करते थे। अंग्रेजी पढ़ने वाला वर्ग वाला वर्ग वह यह था कि जिसके लिए जिसके लिए अंग्रेजी नौकरी पाने का एक पाने का एक साधन थी। और इस वर्ग ने अंग्रेजी भाषा के साथ अंग्रेजी जीवनशैली को भी अपना लिया था। और इसका एक स्वाभाविक परिणाम इस रूप में सामने आया कि इन्होंने भारतीय संस्कृति को हृदय हेय समझना शुरू कर दिया। और आप देखें कि यह वर्ग था जो राजनीतिक गुलामी के साथ पश्चिम की सांस्कृतिक गुलामी में भी जकड़ गया था। और ऐसी स्थिति में आप देखेंगे कि गरमपंथी राजनेता भारतीय संस्कृति के स्वर्णिम पक्षों को स्थापित करते हुए सामने आए और बंकिम चंद्र चटर्जी, विवेकानंद, दयानंद ने उन्हें वैचारिक पृष्ठभूमि प्रदान की और बंकिम चंद्र ने श्री कृष्ण का महिमा मंडन किया और उन जैसे गुणों वाले व्यक्ति के नेतृत्व में देश की एकता की कल्पना की और विवेकानंद के वेदांत ने पश्चिम को ही भी हैरान कर दिया और दयानंद उस वैदिक संस्कृति को सामने लेकर आए जो सांस्कृतिक रूप से तब भी अत्यंत श्रेष्ठ थी जब पश्चिम अंधकार के गड्ढे में पड़ा था। विवेकानंद साहब को देख लीजिए आप लोग, कौन कहता है कि हम लोग देखिए क्या नहीं। आप देखिए हमारे देश में गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, समर चाणक्य, आप देखिए हम लोग हर क्षेत्र में आगे थे, बस हमारी जो भी शिक्षा रही है उसे समझा ही नहीं गया। वरना आप सोचिए रणनीति बनाने की बात करिए, कृष्ण भगवान से कोई अच्छा रणनीतिकार मोटिवेशनल स्पीकर था? बिल्कुल नहीं। और आप देखिए क्या चाणक्य से अच्छा कोई रणनीतिकार, चुनावी रणनीतिकार कह लीजिए, राजनीतिक रणनीतिकार कह लीजिए, कोई था? नहीं था। फिर आप देखेंगे शिक्षा का विकास, इसमें क्या हुआ? एक शिक्षा के अधिक प्रसार से भारतीय लोग अधिक संख्या में शिक्षित हुए और किंतु सरकार ने उतनी अधिक संख्या में रोजगार की व्यवस्था नहीं की। अंग्रेजी पढ़ा लिखा कर यह शिक्षित वर्ग बेरोजगार अपनी दयनीय हालत के लिए सरकार को दोषी समझता था और यह वर्ग उग्र राष्ट्रवाद की कोई ओर उन्मुख होने लगा। और करजन की प्रतिक्रियावादी नीतियां, इसमें देखेंगे करजन के समय बनाए गए कार्यालय गोपनीयता अधिनियम, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम, कलकत्ता कारपोरेशन अधिनियम ने से भारत रुष्ट हुए और भारतीय और करजन भारतीयों के प्रति प्रयाग कटु भाषा का प्रयोग करता था, वह भारतीयों को झूठे और मक्कार भी कहता था। करजन के बंगाल विभाजन 1905 के निर्णय को गरमपंथी राष्ट्रवादियों ने भारतीय एकता को नष्ट करने के प्रयास के रूप में देखा और भारतीयों के मन में यह विश्वास हो गया कि अंग्रेज किसी भी प्रकार भारत को गुलाम बनाए रखना चाहते थे और उसके लिए वो किसी भी हद तक जाना जा सकते थे। और इसे इस तरह से भी समझिए, आज की राजनीति को देख लीजिए, राजनेता चुनाव जीतने के लिए क्या क्या नहीं करते हैं, तो वही काम कर रहे थे वो भी। और अंतर्राष्ट्रीय कारक अगर आप देखें तो दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों पर अत्याचार और गांधी जी का सत्याग्रह, इसी समय तो आप देख रहे हैं गांधी जी का सत्याग्रह भी हो रहा है। दक्षिण अफ्रीका में भारतवासियों पर होने वाले अत्याचार की जानकारी वहां महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले सत्याग्रह आंदोलन के कारण प्रकाश में आई और कांग्रेस ने कई प्रस्ताव पारित कर सरकार से हस्तक्षेप का आग्रह किया, किंतु इसका कोई नतीजा नहीं निकला और इसके इससे शिक्षित भारतीयों में असंतोष पैदा हुआ। और दूसरी ओर गांधी के सत्याग्रह के कारण वहां भारतवासी कुछ कड़े कानूनों को हटवाने में सफल भी हुए और इससे लोगों को यह विश्वास हो गया कि विनय विनय के मुकाबले संघर्ष कहीं ज्यादा सही रास्ता है। और जापान का उदय आप देखेंगे कि अठारह सौ अड़सठ के बाद जापान के उदय ने एशिया को आंतरिक शक्ति को स्पष्ट कर दिया। आपको बता दूं, ये कारक कई बार पूछ लेता है कि आप देखिए गर्मपंथियों के उदय के कारण क्या क्या है, तो आप लोग नीचे पूरे एक एक पॉइंट में लिख सकते हैं। जापान का आधुनिकीकरण पश्चिम के मार्गदर्शन के बिना हुआ था और इससे इस विचार का खंडन हो गया कि भारत ब्रिटेन के अधीन ही आधुनिकता के रास्ते पर चल सकता है। फिर 1905 में एक आश्चर्यजनक घटना हुई, जापान ने एक युद्ध में रूस को परास्त कर दिया और एशिया के एक अत्यंत लघु राष्ट्र ने यूरोप के एक विशाल और शक्तिशाली राष्ट्र को हरा दिया। और इस तथ्य से यह भी स्पष्ट हो गया है हो गया कि गोरे लोग अजेय नहीं है और उन्हें हराया जा सकता है। यह विचार बल पकड़ने लगा और जब जापान रूस को हरा सकता है तो भारत ब्रिटेन से मुक्ति क्यों नहीं पा सकता है? हम लोग क्यों आज़ादी नहीं पा सकते? हम लोग ब्रिटेन को क्यों नहीं हरा सकते हैं? अन्य देशों के राष्ट्रीय आंदोलन, इसमें आप देखेंगे आयरलैंड, रूस, चाइना, मिस्र आदि विश्व के विभिन्न भागों में चलने वाले क्रांतिकारी आंदोलनों के कारण कारण लोगों के मन में यह विश्वास पैदा हो गया कि किसी भी देश के दृढ़ निश्चयी और संगठित लोग सबसे शक्तिशाली साम्राज्यवादी देश को चुनौती दे सकते हैं। और अबिसीनिया एक पिछड़ा अफ्रीकी देश द्वारा इटली एक आधुनिक यूरोपीय देश की पराजय से अठारह सौ छियानवे में इस विचार को और मजबूती से दृढ़तर किया गया कि आप सोचिए कि गरीब, कमजोर, एक आप देखिए पिछड़ा हुआ देश अगर इन्हें हरा सकता है तो हम भी हरा सकते हैं। कहने का सीधा सा मतलब ये है। और गरमपंथी रणनीति की बात करें, स्वदेशी और उसके आयाम। स्वदेशी गरमपंथी विचारधारा का केंद्रीय चिंतन था और इसकी अभिव्यक्ति निम्न रूप में होती थी। स्वदेशी को एक आंदोलन के रूप में लिया जाए और नौजवान पीढ़ी के मन में प्रत्येक विदेशी वस्तु के खिलाफ घृणा भावना और स्वदेशी के प्रति अनुराग पैदा किया जाए, यानी कि हमारी जो घरेलू वस्तुएं थी उसके प्रति लगाव रखा जाए, जो बाहरी वस्तुएं उनका विरोध किया जाए, बहिष्कार किया जाए। और उस समय आपको बता दूं कि ये सफल भी रहा था, क्योंकि उस समय हम लोग काफ़ी हद तक अपने ऊपर ही निर्भर थे, हम लोग विदेशी किसी वस्तु पर ज़्यादा निर्भर नहीं थे। आज के समय में आप देखते हैं चाइनीज वस्तुओं का बहिष्कार होता रहता है, लेकिन अब संभव नहीं है, सफलता नहीं पा सकते, क्योंकि आप देखते हैं कि हम लोग काफ़ी हद तक चाइनीज वस्तुओं पर ही निर्भर रहते हैं। स्वदेशी के प्रति समर्थन की अभिव्यक्ति के रूप में विदेशी वस्तुओं की होली जलाई जानी चाहिए और इसे बहिष्कार बायकॉट कहा गया, जो स्वदेशी का दूसरा पक्ष था। और स्वदेशी देश की आर्थिक प्रगति का सही साधन था। स्वदेशी उद्योग हस्तशिल्प के द्वारा ही भारत की गरीबी को दूर किया जा सकता है। स्वदेशी शिक्षा, जिसे राष्ट्रीय शिक्षा भी कहा गया है, भारतीय लोगों को दी जाने वाली सही शिक्षा होगी जो उन्हें मानसिक गुलामी से मुक्त करेगी। और इस शिक्षा में औद्योगिक और तकनीकी शिक्षा के साथ प्राचीन भारतीय मूल्यों को महत्वपूर्ण स्थान मिलना था। और आप देखेंगे स्वराज्य स्वराज स्वदेशी का ही राजनीतिक पक्ष था, जिसे लोकप्रिय Bal Gangadhar Tilak ने लोकप्रिय बनाया। उन्होंने स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं उसे प्राप्त करके रहूंगा का नारा दिया, जो काफी प्रचलित भी हुआ। और यह नरमपंथी लक्ष्य स्वशासन के एक कदम आगे का लक्ष्य था। फिर आप देखेंगे स्वदेशी का एक धार्मिक और सांस्कृतिक पक्ष भी था। इसके तहत जनजीवन में छाई निराशा की भावना दूर करने और उसमें राष्ट्रीय भाव पैदा करने के लिए भारत की आध्यात्मिक श्रेष्ठता और सांस्कृतिक श्रेष्ठता का विश्वास दिलाना था। काली पूजा, गणेश पूजा, शिवाजी उत्सव, आर्य समाज के विचारों का प्रसार इत्यादि को इस उद्देश्य की प्राप्ति के साधन के रूप में देखा गया। और आप देखेंगे जनसाधारण से झुकाव झुक जुड़ाव। गरमपंथी विचारधारा में आमजन को काफी महत्व दिया और नरमपंथी नेताओं के विपरीत इस विचारधारा के नेताओं को भारतीय जनता की विशिष्ट प्रतिभा प्रतिभा पर पूरा विश्वास था। और लाला लाजपत राय ने आह्वान किया कि हम अपने मुंह को राजभवन से हटाकर जनसाधारण की झोपड़ियों की ओर मोड़ें, अर्थात सरकार से अपील करने की बजाय हम जनसाधारण से अपील करें। और इसमें एक और बात है, ये आप देखिए कि आम लोगों की जो समस्याएं बनी हुई थी, जो मुद्दे थे, उनको उठाया इन्होंने, तब जाकर आप देखिए कि इन्हें सफलता मिल रही है, इनसे लोगों का जुड़ाव हो रहा है।
और उन्हें देखिए नरमपंथियों को, आप देखिए कि उनके मुद्दों में आप देखिए किसानों के मुद्दे, गरीबी, इस तरह का कुछ मुद्दा था ही नहीं। शांतिपूर्ण प्रतिरोध, गरमपंथी प्रार्थना पत्रों, शिष्टमंडलों आदि की जगह शांतिपूर्ण प्रतिरोध में यकीन करते थे। नरमपंथी राजनीति के साधनों, प्रस्ताव, प्रार्थना मंडल, शिष्टमंडल पर उनका विश्वास नहीं था। उनका विचार था कि, कि शक्ति का मुकाबला शक्ति से ही हो सकता है, ना कि प्रार्थना से। और यह भी वे अहिंसक प्रतिरोध के समर्थक थे। यानी कि आप देखिए एक तरह से कहने का मतलब है ईंट का बदला ईंट से, मतलब आप सोचिए समझ सकते हैं। कार्यक्रम की अगर हम लोग इनकी गर्मपंथियों की बात करें तो इसमें आप देखें गर्मपंथियों द्वारा अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अपनाए गए साधन इस तरह थे। राष्ट्रीय शिक्षण संस्थाओं का गठन, इसके तहत उन्होंने देश के विभिन्न भागों में अनेक स्कूल कॉलेज खोले। स्वदेशी आंदोलन के दौरान ऐसे स्कूल कॉलेजों की बाढ़ आ गई। इन संस्थाओं ने राष्ट्रीय विचारधारा के प्रचार में मुख्य भूमिका निभाई। क्या की? मुख्य भूमिका निभाई। तो ये भी रहा। और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, आप देखेंगे कि स्वदेशी के समर्थन में एक विदेशी के प्रति घृणा प्रकट करने की विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का आह्वान किया। और अठारह सौ छियानवे में सूती कपड़े पर जवाबी आबकारी लगाए जाने पर तिलक ने इसे पहली बार आजमाया। और फिर आप देखेंगे स्वदेशी संस्थाओं की स्थापना, जगह जगह जिम्नास्टिक स्कूल, अखाड़े, अन्य समितियों की स्थापना की गई। लाला हरकिशन लाल ने पंजाब नेशनल Bank, ये आप देखिएगा अठारह सौ चौरानवे के आसपास की बात है। रविन्द्रनाथ क्या रविन्द्रनाथ रविंद्रनाथ ने शांति निकेतन, सतीश मुखर्जी ने डांस सोसाइटी की स्थापना की। कुछ स्वदेशी उद्योग धंधे भी लगाए गए जिनमें पीसी राय राय की बंगाल केमिकल फैक्ट्री, इन सभी का उल्लेख मिलता है। और सहकारी संगठन, गर्मपंथियों ने सहकारी संगठनों को बढ़ावा दिया। गांव में सफाई एवं सेवा कार्य, मेलों का आयोजन, आपदा की दशा में स्वयं सेवा संबंधी कार्य आदि पर बल दिया। और दीवानी और अन्य मामलों को सुलझाने के लिए पंच समितियां बनाई। इनके द्वारा जनता में नागरिक भावना को जगाना, उत्तरदायित्व निभाने के लिए प्रशिक्षण देना आदि को लक्ष्य प्राप्त करना था। असहयोग, तिलक ने असहयोग का सुझाव दिया। उन्होंने कहा कि आप स्वयं ही इस प्रशासनिक मशीनरी को विभिन्नता से चल चलने देते हैं और आप दलित एवं तिरस्कृत हैं, परंतु फिर भी आपको अपनी उस शक्ति का बोध होना चाहिए जिसके जिससे आप यह यदि चाहें तो प्रशासन को ठप कर सकते हैं, यानी कि उनके साथ सहयोग ना करिए। गर्मपंथी राजनीति की कुछ सीमाएं भी हैं, इन्हें भी देख लीजिए। गर्मपंथियों के पास कोई सुस्पष्ट राजनीतिक विचार और दर्शन नहीं था, सबसे बड़ी कमी यही था। आर्थिक राष्ट्रवाद का विचार उन्होंने नरमपंथियों से ही लिया था। अब देखिए कि नरमपंथी भी इस बात को मानते थे कि आर्थिक शोषण भारतीयों का हो रहा है, भारत से ले जाया जा रहा धन, तो ये भी मानते थे इस बात को। और उनके द्वारा उग्रवादी तरीके अपनाए जाने के कारण सरकार को हिंसा और दमन का अवसर मिला।
आत्मसम्मान और आत्मगौरव के प्रति अतिशय भावुकता व स्वदेशी बहिष्कार पर अत्यधिक बल ने इन्हें ब्रिटिश प्रगतिशील विचारों से दूर कर दिया। और आप देखेंगे आत्मगौरव के लिए इन्होंने जिस हिंदू पुनरुत्थानवादी तरीके जैसे गणेश पूजा, काली पूजा, शिवाजी उत्सव का सहारा लिया, उनसे सांप्रदायिकता का भी विकास हुआ जो आगे चलकर आंदोलन के लिए घातक सिद्ध हुआ। और ये भी इनकी बुराई आप देखिए आलोचना की जाती है कि गणेश पूजा, काली पूजा, शिवाजी उत्सव ये हिंदुओं से जुड़ा हुआ था। अब इसका जब सहारा लिया तो मुस्लिमों में गुस्सा आया। आप देखिए उन्हें चिंता हुई यानी कि रोस्ट हुए। और गर्मपंथियों ने नरमपंथियों के साथ लेकर साथ लेकर चलने वाली कोई बीच का रास्ता निकालने का प्रयास करने की जगह उन्हें किनारे कर देने का प्रयास किया और इस प्रकार दोनों में फूट पैदा हुई और जिससे आंदोलन को गंभीर नुकसान पहुंचाया। अगर हम लोग गरमपंथी आंदोलन का आलोचनात्मक मूल्यांकन करें तो आप देखेंगे कि गरमपंथियों ने नरमपंथियों के आर्थिक राष्ट्रवाद के सिद्धांत को आधार बनाकर ब्रिटिश शासन के शोषक स्वरूप को उजागर किया। उन्होंने भारत के प्राचीन सांस्कृतिक मूल्यों की सर्वश्रेष्ठता को स्थापित किया। उसके माध्यम से लोगों में देश गौरव का भाव पैदा कर राष्ट्रवाद को मजबूत किया। उन्होंने स्वदेशी की अवधारणा रखी और इस अवधारणा से जहां देश प्रेम बढ़ा वहीं देसी उद्योगों की स्थापना की प्रेरणा भी मिली और राष्ट्रीय शिक्षण संस्थाओं की स्थापना का महत्वपूर्ण कार्य भी संपादित हुआ। सीमित संवैधानिक सुधारों की मांग की बजाय उन्होंने स्वराज की मांग की और यह राष्ट्रीय आंदोलन को दो कदम आगे लेकर जाने वाली मांग थी। और आगे चलकर राष्ट्रीय आंदोलन में बहिष्कार के जिस महत्वपूर्ण अस्त्र का प्रयोग उपनिवेशवाद के विरुद्ध गांधी ने किया और उसकी अवधारणा भी गर्मपंथियों ने ही रखी और स्वदेशी आंदोलन के दौर में यही एक प्रभावी अस्त्र के रूप में सामने आया। राजनीति में रचनात्मक कार्यक्रम का समावेश करने में नरमपंथियों का महत्वपूर्ण योगदान भी था। समितियों की स्थापना, अखाड़ों की स्थापना, पंचायतों की स्थापना और गांव में गांव में आप देखेंगे सफाई, अन्य सेवा कार्यों के द्वारा उन्होंने लोगों में नागरिक भावना पैदा करने का प्रयास भी किया और जिससे अंततः राष्ट्रीय राष्ट्रीयता को बल मिला। और आप देखेंगे नरमपंथी राजनीति में जन भागीदारी सीमित थी और गरमपंथियों ने भारतीय राष्ट्र भारतीय जनता की विशिष्ट प्रतिभा व शक्ति की बात की और आमजन से खुद को जोड़ने का प्रयास भी किया। उन्होंने अपना मुँह राजमहलों से मोड़कर झोपड़ियों की ओर करने का प्रयास किया। लोगों को जुड़ाव भी हुआ। गरमपंथियों ने राष्ट्रीय आंदोलन को उस महत्वपूर्ण दौर में पहुंचाया जहां प्रार्थना प्रस्ताव और शिष्टमंडल की बजाय शांतिपूर्ण प्रतिरोध, बहिष्कार और असहयोग की प्रमुख साधनों के रूप में देखा गया और इस प्रकार से उन्होंने गांधी के असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए परंपरागत भूमि पृष्ठभूमि तैयार कर दी। और गर्मपंथियों ने समाचार पत्रों का अधिक मुखर प्रयोग किया। उन्होंने पत्रों, पत्रिकाओं और पुस्तकों के द्वारा अधिक उग्र रूप से ब्रिटिश शासन के विरुद्ध वैचारिक प्रतिरोध किया और तिलक, लाला लाजपत राय, अरविंद अरविंद घोष आदि सभी प्रमुख नेताओं ने पत्रों पत्रिकाओं को अपने विचारों के प्रसार के लिए खूब उपयोग किया। गर्मपंथियों गरमपंथी राजनीति देश के युवा वर्ग को आकर्षित करती थी और इस वर्ग को राष्ट्रीय आंदोलन में खींचने में इसका महत्वपूर्ण योगदान रहा। गरमपंथी राजनीति के मुख्य नेता तिलक, लाला लाजपत राय, अरविंद घोष और क्रांतिकारी युवक, युवकों की प्रेरणा के स्रोत और आदर्श थे। गरमपंथियों ने ऐसे समय में आंदोलन का नेतृत्व किया जब नरमपंथी राजनीति अप्रासंगिक हो रही थी और कांग्रेस का संगठन कमजोर होता जा रहा था। कांग्रेस अब लड़खड़ा लड़खड़ा रही है और जल्द ही गिरने वाली है। ये किसने कहा था? कर्जन ने कहा था। तो ये रहा है। अब गरमपंथी और नरमपंथी राजनीति में जो अंतर था उसे भी देख लीजिए आप लोग। गरमपंथी और नरमपंथी राजनीति के बीच निम्न बिंदुओं पर मतभेद था। कौन कौन से मतभेद थे? एक तो आप देखेंगे ब्रिटिश के जो स्वरूप, शासन का जो स्वरूप था, इसी को लेकर आप देखिए दोनों में मतभेद था। नरमपंथी ब्रिटिश शासन को देवी वरदान मानते हुए उसे भारत के आधुनिकीकरण में सहायक मानते थे, यानी कि अच्छा मानते थे। और उनका विचार था कि ब्रिटिश शासन उदार लोकतांत्रिक मूल्यों पर आधारित है और जड़ भारतीय समाज का आधुनिक शिक्षा के द्वारा आधुनिकीकरण कर रहा है। और इसके विपरीत गरमपंथी मानते थे कि ब्रिटिश शासन अनैतिक है और वह भारत का आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक शोषण कर रहा है। और आप देखेंगे कि आर्थिक शोषण को लेकर दोनों आप देखिए कि एक तरह से सहमत थे। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आगे देखेंगे आप लोग राष्ट्रीय आंदोलन का उद्देश्य, तो नरमपंथी मानते थे कि संवैधानिक तरीका से क्रमशः राजनीतिक सुधारों को प्राप्त करते हुए स्वशासन की प्राप्ति ही आंदोलन का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए और यह स्वशासन ब्रिटेन के अधीन ही होना चाहिए, होना था, जैसे ऑस्ट्रेलिया अन्य श्वेत उपनिवेशों को मिला था। और गरमपंथी स्वराज की बात करते थे और यह स्वराज ब्रिटिश शासन के अधीन स्वशासन से अधिक स्वायत्तता की मांग करता था और उनके विचार में स्वराज ही मूलभूत सामाजिक और आर्थिक और सांस्कृतिक प्राप्ति कर सकता था। और महत्वपूर्ण बात यह है कि जहां नरमपंथी यह मानते थे कि भारतीय लोग क्रमशः स्वशासन के लिए तैयार हो रहे हैं, वहीं गरमपंथी स्वराज को जन्मसिद्ध अधिकार के रूप में देखते थे। जन्मसिद्ध अधिकार है हमारा। और सांस्कृतिक दृष्टिकोण की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि उदारवादियों को पश्चिमी संस्कृति की श्रेष्ठता पर अटूट विश्वास था और उनके विचारों में मानव प्रगति के अनिवार्य तत्व केवल पश्चिमी संस्कृति में ही उपलब्ध हैं। वहीं अधिक तार्किक वह अधिक तार्किक बुद्धिवादी और मानवतावादी हैं। और आप देखेंगे इसके विपरीत गरमपंथी मानते थे कि भारतीय संस्कृति ही सर्वश्रेष्ठ है और उनका विचार था कि भारतीय संस्कृति में कुछ बुराइयां आ गई हैं जिन्हें दूर कर इसे फिर से श्रेष्ठ यानी कि सर्वोत्तम बनाया जा सकता है। ये किसका मानना था? गरमपंथियों का। और पश्चिमी संस्कृति की श्रेष्ठता स्वीकार कर लेने को वह सांस्कृतिक आत्मसमर्पण मानते थे। उन्होंने भारत के अतीत से प्रेरणा लेकर लाखों को जगाने और उनके राष्ट्रीय एवं आत्मसम्मान की भावना भरने का प्रयास किया गरमपंथियों ने। और दोनों ही अपने अपने सांस्कृतिक दृष्टिकोण को आज़ादी के लिए आवश्यक साधन मानते थे। और आप देखेंगे कि किंतु गरमपंथी इस तर्क के साथ सत्य के कहीं अधिक करीब थे कि पश्चिमी संस्कृति को श्रेष्ठ मान लेने के बाद पश्चिमी साम्राज्यवाद के विरुद्ध संघर्ष में नैतिक और आत्मिक बल में कमी आती है। जब हम लोग उन्हें ही श्रेष्ठ मान लेंगे, उनकी संस्कृति को ही श्रेष्ठ मान लेंगे, तो ये स्वाभाविक सी बात रहेगी। और फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय आंदोलन का स्वरूप, तो नरमपंथी उपनिवेश वाद के विरुद्ध संघर्ष में संवैधानिक आंदोलन में यकीन रखते थे, जबकि गरमपंथी विचारधारा यह थी कि जिस देश में निरंकुश विदेशी शासन चल रहा हो वहां इसकी कोई उपयोगिता नहीं है। और गरमपंथियों का मानना था कि भारतीय संविधान को भारतीय जनता ने नहीं बल्कि ब्रिटिश संसद ने बनाया है, जो ब्रिटिश जनता को इच्छा का प्रतिनिधित्व करती है। और इस संविधान पर आधारित भारतीय सरकार भारतीय सरकार ब्रिटिश संसद संसद के प्रति जिम्मेदार जिम्मेदार है, ना कि भारतीय जनता के प्रति। नरमपंथी अनुनय विनय की राजनीति में विश्वास रखते थे और आप देखेंगे उन्हें ब्रिटेन की सदिच्छा पर भरोसा था और गरमपंथी इसे राजनीतिक भिक्षावृत्ति कहते थे और राजनीतिक दासता से मुक्ति के लिए वे आत्मनिर्भर और आत्मविश्वासी होना आवश्यक समझते थे, जो स्वदेशी बहिष्कार और प्रतिरोध से ही प्राप्त किया जा सकता था। वही सामाजिक दृष्टिकोण की बात करें तो आप देखेंगे नरमपंथी सामाजिक समानता की मांग इस आधार पर करते थे कि वे ब्रिटिश सरकार की प्रजा है। वही गरमपंथी सामाजिक समानता और राजनीतिक स्वतंत्रता को अपनी ज, अपना जन्मसिद्ध अधिकार मानते थे। और नरमपंथी ने नरमपंथियों ने हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया और राजनीति को धर्म निरपेक्ष रखा। वहीं दूसरी ओर आप देखेंगे गरमपंथियों ने राष्ट्रवाद की भावना को उभारने के लिए हिंदू गौरव के पुनरुत्थान पर अधिक बल दिया और जिसके कारण भविष्य में सांप्रदायिकता को बढ़ाने में सफलता मिली। तो ये भी याद रखना चाहिए आपको। अगर आप गरमपंथी आंदोलन की अगर हम लोग बात करें कि गरमपंथी आंदोलन के विरुद्ध ब्रिटिश प्रतिक्रिया क्या रही है, यानी कि अंग्रेजों का रोक क्या रहा है, तो गरमपंथ गरमपंथ आंदोलन का उदय, उसका तीव्र गति से प्रसार होना ब्रिटिश शासन के लिए एक गंभीर चुनौती का रूप लेता जा रहा था, क्योंकि गरमपंथियों की विचारधारा व कार्यक्रम न केवल ब्रिटिश उद्योग संस्थाओं व सामान सामान का आप देखेंगे कि बहिष्कार करके साम्राज्य को क्षति पहुंचाना था, बल्कि इनके प्रभाव में लोगों लोग हिंसा का प्रयोग भी करने लगे थे। और गरमपंथी आंदोलन के विरुद्ध ब्रिटिश सरकार की प्रतिक्रिया दो रूपों में प्रकट हुई। एक तो प्रथम लॉर्ड मा, लॉर्ड मायले की विचारधारा जिसमें दमन गरमपंथियों का, और दूसरा समझौता नरमपंथियों के साथ, और उन्मूलन गरमपंथ व क्रांतिकारियों की गतिविधियों का तीन प्रकार का स्तंभ थे। यानी कि आप देखिए गरमपंथियों के साथ इनका एक तरह से दमन कर रहे थे, उन्हें रोकने के लिए आप देखिए हर तरह के हथकंडे अपना रहे थे। वहीं जो नरमपंथी थे उनसे समझौता कर रहे थे।
और दूसरी विचारधारा लॉर्ड लॉर्ड मिंटो की थी और उसने पिति पिति तोलक सिद्धांत का प्रयोग करते हुए हिंदू को मुसलमानों से अलग करने के प्रयास आरंभ कर दिए और इसके साथ ही कांग्रेस के अंदर विभाजन का प्रयास किया गया। और आप देखेंगे आर्थिक आर्थिक लालच और पादी पद आदि देकर अन्य लोगों को कांग्रेस से संबंध बनाने से रोका गया। और यह पिति संतुलन की नीति 1909 के अधिनियम से प्रकट हुई जब परिषदों में सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति के आधार पर मुस्लिमों को आरक्षण दिया गया। यानी कि यहाँ भी आप देखिए उन्होंने फूट डालो राज करो की नीति अपना ली। और यह सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति भविष्य में सांप्रदायिकता का आधार बिंदु बना और अन्य वर्गों और समुदायों के लिए प्रेरणा बना, जिससे राष्ट्रवादी आंदोलन कमजोर हुआ। क्या हुआ? कमजोर हुआ। ठीक है, यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। राष्ट्रीय आंदोलन के द्वितीय चरण को नवराष्ट्रवाद या उग्रवाद के उदय का कारण माना जाता है और इसी समय स्वदेशी आंदोलन तथा क्रांतिकारी आतंकवाद की शुरुआत हुई है। और कांग्रेस के उग्रवादी और अतिवादी कहे जाने वाले नेताओं में आप देखेंगे Bal Gangadhar Tilak, अरविंद घोष, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय, ये चार नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा। ठीक है, उग्रवादियों के राष्ट्रवाद को भारत की प्राचीन संस्कृति की गौरवमयी नवचेतना के जागरण से प्रेरणा मिली। विवेकानंद ऐसे प्रथम भारतीय बने जिन्होंने प्रत्यक्ष रूप से कहा कि कमजोरी पाप है, कमजोरी मृत्यु है, हे भगवान हमारा राष्ट्र कब स्वतंत्र होगा। एक कथन दे देगा आपको और कई बार आपसे पूछ लेगा कि ये किसने कहा था, विवेकानंद साहब ने। और भारत में उग्रवाद की मसाल जलाने का श्रेय तिलक साहब को जाता है, Bal Gangadhar Tilak. उन्होंने राष्ट्रीय उन्होंने राष्ट्रीय राष्ट्रीय चेतना को जगाने के उद्देश्य से धार्मिक रूढ़िवादी का सहारा लिया। अठारह सौ चौरासी में गणपति महोत्सव और अठारह सौ छियासी में शिवाजी महोत्सव की शुरुआत करवाई। और आप देखेंगे कि ये दोनों याद रखिए, कई बार पूछ लेता है वनडे एग्जाम में। और स्वराज, स्वदेशी और बहिष्कार का ना, नारा सर्वप्रथम तिलक साहब ने ही दिया था। महाराष्ट्र में चितपावन ब्राह्मण दामोदर हरि चापेकर चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर ने अठारह सौ संतानवे में पूना के flag commissioner Rand and Amherst की हत्या कर दी थी और यह भारतीयों में यूरोपियों की पहली राजनीतिक हत्या थी। ठीक है, और प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने 1908 में बंगाल प्रेसिडेंसी के मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था। कब? 1908 में। रास बिहारी बोस बोस और सचिन सन्याल ने 1911 में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग की हत्या का असफल प्रयास किया। सन 1909 में लंदन में मदन लाल धींगरा ने कर्जन वायली की हत्या कर दी थी। और पंजाब में क्रांतिकारी आतंकवाद का उदय बार बार पड़ने वाले अकाल और भू राजस्व और सिंचाई करों में वृद्धि के परिणाम स्वरूप हुआ था।
और भारत से बाहर विदेशी धरती पर स्थापित सबसे पुरानी क्रांतिकारी संस्था इंडियन होम रूल सोसाइटी थी, और जिसकी स्थापना आप देखेंगे 1909 में लंदन में श्यामजी वर्मा, श्यामजी कृष्णा वर्मा ने की थी। और आप देखेंगे कि सोसाइटी का प्रमुख उद्देश्य भारत के लिए स्वशासन प्राप्त करना था। क्या? स्वशासन प्राप्त करना था। इंडियन होम रूल सोसाइटी ने इंडियन सोशियोलॉजिस्ट नामक पत्रिका का प्रकाशन किया और इंडिया हाउस की स्थापना की। और मैडम भीकाजी कामा जो पेरिस में क्रांतिकारी गतिविधियों से जुड़ी थी, मदर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन कहा जाता है। जरूर ये याद रखिए, ये भी पूछा जा सकता है। तो इसके बारे में छोटे छोटे पॉइंट है, लेकिन याद रखोगे तो अच्छी बात है। एक क्रांतिकारी आतंकवादी गतिविधियों से जुड़ी महत्वपूर्ण समाचार पत्र पत्रिकाएं हैं, इन्हें भी याद रखना चाहिए आप लोगों को। ये समाचार पत्र पुस्तकें हो गई और ये संपादक उनके प्रकाशक हो गए। और इसमें आप देखेंगे युगांतर बारीन्द्र कुमार घोष घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त से जुड़े हुए थे। संध्या ए मुखदा चरण, वंदे मातरम, अरविंद घोष, जमींदार सिराजुद्दीन, भारत माता Ajit Singh, Indian sociologist Shyamji Krishna Varma, Vande Mataram, madam Cama London और मदर हरदयाल न्यूयॉर्क। ठीक है, और इसमें आप देखेंगे बंदी जीवन, इसमें आपको मालूम होना चाहिए सचिंद्र नाथ सन्याल, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम बी डी सावरकर, भवानी मंदिर अरविंद घोष, वर्तमान रणनीति बारिंद्र कुमार घोष, पथेर दावी ए शरद चंद्र चट्टोपाध्याय और बम मैनुअल ए पी एन वापट। और कुछ क्रांतिकारी आतंक गतिविधियों से जुड़ी कुछ संस्थाएं भी थी। देखिए इनका संस्था का नाम भी याद रखिए, संस्थापक याद रखना है और वर्ष याद रखना है और स्थान कहाँ इसकी स्थापना हुई थी। जैसे मित्र मेला, इसके संस्थापक थे बी डी सावरकर। क्या? बी डी सावरकर। ये बात है 1899 की और नासिक की बात है। ठीक है, अभिनव भारत बी डी सावरकर 1906 की बात है, लंदन और भारत दोनों जगह। अनुशीलन समिति बारिंद्र कुमार घोष और आप देखेंगे जतेंद्र और बनर, नाथ बनर्जी, ये लोग जुड़े हुए थे, इसके संस्थापक थे। और 1902 में इसकी स्थापना हुई थी कलकत्ता में। युगांतर बी के घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त से जुड़े हुए थे, संस्थापक थे एक तरह से। और 1906 की बात है कलकत्ता में। भारत स्वशासन समिति और इंडियन हाउस श्यामजी कृष्णा वर्मा 1905 में लंदन में। अंजुमाने मोहम्माने वतन सरदार अजीत सिंह लाहौर में। इंडियन सोसाइटी मैडम कामा 1906 में पेरिस में। कहाँ? पेरिस में। ठीक है, और Hindu association of the the America ये सोहन सिंह भाकना 1913 में। ये आप देखेंगे कि पोर्टलैंड।
गदर युगांतर आश्रम, ये सोहन सिंह भाकना, लाला हरदयाल, और ये आप देखेंगे 1913 की बात है। San Francisco. Hindustan Republican Association, Satyendra Nath Sanyal, Ram Prasad Bismil, Yogesh Chatterjee, ये 1924 की बात है। कब की? 1924 की। और कान 1924 कानपुर की। ये वनडे एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से, ठीक है। कहाँ से? वनडे एग्जाम में SSC, Bank, Railway, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं ना। राज्य स्तर पर आप देखते होंगे कि शिक्षक भर्ती होती रहती हैं, कांस्टेबल होते रहते हैं। Hindustan Socialist Republican Association Chandrashekhar Azad 1928 में दिल्ली में, भारतीय गणतंत्र सेना सूर्य सेन के द्वारा 1930 में चटगांव, भारत नौजान नौ जवान सभा भगत सिंह छबील छबीलदास यशपाल 1926 पंजाब में, लाहौर छात्र संघ सुखदेव भगत सिंह 1925 में पंजाब में, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। सूरत अधिवेशन और कांग्रेस में फूट, ये आप देखिए 1907 की घटना है, इससे भी कई बार क्वेश्चन आपका पूछ लेता है, ठीक है। अंग्रेज कांग्रेस से आरंभ से ही सशंकित रहते थे। कौन? अंग्रेज। और अठारह सौ सतासी में लॉर्ड डफरिन ने कहा था कि कांग्रेस संभवतः मुट्ठी भर लोगों का नेतृत्व करने वाली संस्था है, जनता के प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व नहीं करती है। और ये आप लोग जब देखेंगे कांग्रेस की स्थापना हुई, हुई उस समय आपको दिखाई भी देगा ये साफ। और अंग्रेजों ने कांग्रेस को देशद्रोही कहकर आलोचना की, जबकि कांग्रेस शुरुआती दौर में अंग्रेजी शासन के लिए राजभक्ति का नारा देती थी। इसके बावजूद भी अंग्रेजी सरकार द्वारा कांग्रेस की आलोचना की जाती रही है। और इसका कारण यह था कि नरमपंथी या जितने भी अंग्रेजी राज्य के समर्थक थे मूल रूप से राष्ट्रवादी थे और और सरकार, अंग्रेज सरकार देश में राष्ट्रवादी भावनाओं को पनपने नहीं देना चाहती थी। आलोचना का दूसरा कारण यह था कि अंग्रेज समझते थे कि नरमपंथियों के नेतृत्व में कांग्रेस काफी कमजोर है, जनता तक इसकी पहुंच नहीं है और जमकर इसकी आलोचना की जाए तो यह संस्था टूट जाएगी। और परंतु अंग्रेजों का यह दृष्टिकोण गरमपंथी राष्ट्रवादी विचारधारा के पनपने से बदल गया। अब राष्ट्रीय आंदोलन को कमजोर करने के लिए अंग्रेजों ने एक नया विकल्प तैयार किया, नरमपंथियों को अपने साथ लेकर चलने की नीति। और इस नीति के प्रमुख उद्देश्य थे एक दमन समझौता और उन्मूलन, ठीक है। यह समझौता आप देखिए कि नरमपंथियों के साथ दमन गरमपंथियों का, ठीक है, और गरमपंथियों का दमन करना था और जिससे नरमपंथियों में दस दहशत पैदा हो, यानी कि डर पैदा हो। इसके बाद नरमपंथियों को कुछ रियासत रियायतें देकर संवैधानिक सुधार उन्हें गरमपंथियों से अलग करना, यानी कि बंटवारा कर दिया जाए एक तरह से।
और इस नीति का मूल उद्देश्य नरमपंथियों को अलग थलग करना था और जैसे ही नरमपंथी गरमपंथी से अलग हो जाए तो गरमपंथियों का उन्मूलन करना था। और सरकार ने अपनी इस नई नीति के तहत 1906 में जब बंगाल आंदोलन कर अपने चरम पर था तो नरमपंथियों के सामने संवैधानिक सुधारों का प्रस्ताव किया और नरमपंथी सरकार की इस चाल में फंसते चले गए और सरकार से सुधार पर बातचीत करने के लिए राजी भी हो गए। और इसका नतीजा परिणाम यह हुआ कि राष्ट्रवादी नेताओं में टूट पड़ गई और परंतु फिर भी दोनों एकजुट होकर बंगाल आंदोलन में लड़ते रहे। 1906 में आप देखेंगे कांग्रेस अधिवेशन में नरमपंथी और गरमपंथी के बीच परस्पर मतभेद उभर कर सामने आया और उसके बाद कांग्रेस टूट, परंतु कांग्रेस में फूट नहीं पड़ी। अभी भी आप देखिए कि उद्देश्य एक ही था लेकिन आज़ादी का ही, लेकिन आप देखिए तरीका अलग अलग हो सकता है। और इस समझौते में अगर आप देखें, इस समझौते के रूप में स्वदेशी, बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा, स्वशासन से संबंधित चार प्रस्ताव पारित कर दिए लिए गए और दोनों गुट चारों प्रस्ताव को अपने अपने ढंग से परिभाषित करते रहे। और 1907 आते आते स्थिति विस्फोट हो गई और गरमपंथी यह चाहते थे कि स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन को देश के अन्य हिस्सों में भी फैलाया जाए, जबकि नरमपंथी इसके लिए राजी नहीं थे, इसके पक्ष में नहीं थे, वो इसे बर्बादी मानते थे। 1907 से उन्नीस सौ, 1906 से 1907 तक इस पूरे एक साल के दौरान गरमपंथी और नरमपंथी के बीच बेमनस्य की भावना बढ़ती रही और 1907 के सूरत अधिवेशन में यह अफवाह फैली कि नरमपंथी 1906 में पारित चार प्रस्ताव को खत्म करना चाहते हैं और सूरत अधिवेशन शोर शराबे के बीच शुरू हुआ और बगैर कोई प्रस्ताव पारित किए खत्म भी हो गया और गरमपंथी नेताओं को कांग्रेस से बाहर निकाल दिया गया और कांग्रेस में फूट पड़ गई। और इस प्रकार ब्रिटिश सरकार नरमपंथी और गरमपंथी गुटों में फूट डालकर कुछ समय तक राष्ट्रीय आंदोलन को निष्क्रिय करने में सफल रही। यानी कि इनका जो उद्देश्य था वो अंग्रेजों का, अंग्रेजी सरकार का पूरा हो जाता है। अगर हम लोग इसका मूल्यांकन करें आलोचनात्मक, तो इसमें आप देखेंगे कि सूरत विभाजन ने मुख्यतः यह प्रश्न उत्पन्न किया कि कांग्रेस के विभाजन का उत्तरदायी आखिर कौन है, इस बंटवारे का उत्तरदायी आखिर कौन है। और तत्कालीन घटनाक्रम का विश्लेषण करने पर यह पता चलता है कि कांग्रेस का विभाजन नरमपंथी और गरमपंथी दोनों के गलत दृष्टिकोण के कारण हुआ था। यानी कि इसमें आप देखेंगे कि दोनों की गलतियां आपको देखने को मिलेगा। गरमपंथी और नरमपंथी दोनों सरकार का दमन, समझौता और उन्मूलन की नीति को समझने में असफल रहे। यानी कि आप देखिए कि नरमपंथी भी असफल रहे, वो ये नहीं समझ पाए कि आप देखिए कि इस आंदोलन को खत्म करने के लिए, इस बंटवारा करवाने के लिए अंग्रेज उनसे समझौता कर रहे हैं। और गरम दल वाले ये समझते थे कि बंगाल आंदोलन से आज़ादी की लड़ाई शुरू हो गई है और जनता जागरूक हो गई है और यही समय है कि जबकि बंगाल आंदोलन को देश के बाकी हिस्सों में फैला दिया जाए।
और गरम दल वालों को यह एहसास हो रहा था कि इस आंदोलन में मरमपंथी में नरमपंथी सबसे बड़ी बाधा है और नरमपंथी बहिष्कार आंदोलन को केवल बंगाल तक ही सीमित रखना चाहते थे। और दूसरी ओर गरमपंथी केवल विदेशी माल के बहिष्कार से ही संतुष्ट नहीं थे, बल्कि वे चाहते थे कि अंग्रेजों के साथ किसी भी तरह का सहयोग नहीं किया जाए। और जबकि नरमपंथी नेता सरकार के साथ समझौते के लिए उत्सुक थे और राजनीति और प्रशासन में हिस्सेदारी का नरमपंथियों का सपना पूरे होने होने जा रहा था और सरकार संवैधानिक सुधार के लिए उनसे बातचीत कर रही थी और नरमपंथियों को लगा कि गरमपंथियों के साथ रहना खतरनाक है और इसलिए इनसे पीछा छुड़ा लिया जाए। एक तरह से आप लोगों ने किसान आंदोलन देखा होगा, उसमें आपने देखा होगा कि सरकार कुछ किसान नेताओं से बात कर रही थी और कुछ नेताओं को आप देखिए कि एक तरह से उनसे बात ही छोड़िए, उन्हें बुला ही नहीं रही थी, उनकी तरफ देख ही नहीं रही थी, समझ रहे? तो वही हुआ, वो भी चाहती कि थी कि फूट डाल सके इसमें किसान में, वो किसान आंदोलन खत्म किया जा सके। अभी वर्तमान किसान आंदोलन की बात कर रहे हैं तो ये कोई नई बात नहीं है, मैं पहले भी बोल चुका हूँ, अब भी बोल रहा हूँ कि आपको समझ में आना चाहिए। कोई भी उदाहरण आप लोग अपने दिमाग में रखकर देख सकते हैं। कांग्रेस के दोनों गुट यह नहीं समझ पाए कि सरकार उनसे बातचीत करने को राजी तो है और यह उनकी अपनी शक्ति के कारण नहीं, बल्कि सरकार गरम दल के आंदोलन से डरी हुई है और इसलिए naram Dal को समझौते के लिए बुला रही है। और गरम दल वालों को यह समझना चाहिए कि था कि ये देश अभी आज़ादी के लिए तैयार नहीं है और जब तक नरमपंथी उनके साथ हैं तभी तक वो सड़क का आंदोलन चला रहे हैं, क्योंकि अभी उनकी अपनी ताकत इतनी नहीं बढ़ी कि पूरे देश में अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष कर सके। सूरत विभाजन के बाद सरकार गरमपंथियों पर बड़े पैमाने पर दमनात्मक कार्रवाई करके आंदोलन को दबाने में सफल भी रही और सभी गरमपंथियों को जेल में डाल दिया गया। दूसरी तरफ नरमपंथी भी निष्क्रिय होकर अपने घरों में पड़े रहे, क्योंकि जनता गरम दल वालों के साथ थी। सरकार ने इसके बाद इनसे बातचीत करना बंद कर दिया। तो इस तरह से हुआ। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले आप लोग बंगाल विभाजन को जान लीजिए। और इसमें आप देखें कि दिसंबर 1903 में अंग्रेजी सरकार ने बंगा बंगाल विभाजन की सार्वजनिक घोषणा की थी। कब? 1903 में। और इसके पीछे सरकार ने तर्क दिया कि बंगाल की विशाल आबादी के कारण प्रशासन का सुचारू रूप से संचालन कठिन हो रहा है। जो इतनी बड़ी आबादी है इसकी देखरेख, इसका प्रशासन करना बड़ा मुश्किल हो रहा है और इसीलिए आप देखिए वो उनका कहना था कि हम इसमें बंटवारा करें। और कुछ सीमा तक सरकार का यह तर्क सही हुई था, क्योंकि आप देखिए उस समय बंगाल की जनसंख्या बाकी की तुलना में सबसे ज़्यादा थी और अंग्रेजों की वास्तविक मंशा कुछ और ही थी। उनका मुख्य उद्देश्य बंगाल को दुर्बल यानी कि कमजोर करना था, क्योंकि उस समय बंगाल भारतीय राष्ट्रवाद का सबसे प्रमुख केंद्र था। और ऐसा कहा जाता है, अभी भी कई विद्वान कहते हैं कि बंगाल जो आज सोच रहा है भारत के बाकी हिस्से में वो कल सोचा जाता है।
वास्तव में बीसवीं सदी में उत्पन्न हो रही बंगाली राष्ट्रवाद को कमजोर करना उनका मुख्य उद्देश्य था और बंगाल विभाजन का वास्तविक आधार कुछ और था। बंगाल विभाजन मुख्यतः किया गया था किस तरह से? भाषा के आधार पर। और इसमें आप देखेंगे भाषा के आधार बात बात करें तो इसमें बंगाली भाषा भाषी बंगाल में ही अल्पसंख्यक बन गए, क्योंकि एक करोड़ सत्तर लाख लोग बंगाली भाषा बोलते थे, जबकि हिंदी और उड़िया बोलने वालों की संख्या आप देखेंगे तीन करोड़ सत्तर लाख थी। कितनी? तीन लाख सत्तर, तीन करोड़ सत्तर लाख थी। और धर्म के आधार पर, क्योंकि पश्चिमी बंगाल हिंदू बहुसंख्यक था, जहां हिंदुओं की संख्या कुल पाँच करोड़ चालीस लाख में से चार करोड़ बीस लाख थी। और पूर्व में आप देखेंगे बंगाल मुस्लिम बहुसंख्यक क्षेत्र था, जहां कुल आबादी तीन करोड़ दस लाख में से कर, कर, आबादी एक करोड़ अस्सी लाख थी मुस्लिम की। और मुसलमानों के प्रति प्यार दिखाते हुए कर्जन ने कहा कि ढाका नए मुस्लिम बहुल प्रांत पूर्वी बंगाल की राजधानी बनेगा और इससे मुसलमानों में एकता बढ़ेगी जो मुगल शासकों के समय उनमें पाई जाती थी। और इस प्रकार बंगाल विभाजन के निर्णय से स्पष्ट हो गया कि अंग्रेज कांग्रेस और स्वतंत्रता आंदोलन के को कमजोर यानी कि दुर्बल बनाने के लिए मुस्लिम संप्रदायवाद को उभारना चाहते थे, यानी कि इन दोनों में फूट डालना चाहते थे, उनका उद्देश्य यही था और अपना जो शोषण कर रहे हैं वो बरकरार रख सकें। और आप देखेंगे दिसंबर 1903 में इन सभी घटनाओं को जरूर याद रखिएगा आप लोग। दिसंबर 1903 में बंगाल विभाजन के प्रस्ताव की जानकारी हुई। 19 जुलाई 1905 में बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा होती है घोषणा होती है। 7 अगस्त 1905 में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा होती है, बहिष्कार प्रस्ताव पारित होता है। 1 सितंबर 1905 में आप देखेंगे बंगाल विभाजन की तारीख घोषित हो जाती है। 16 अक्टूबर 1905 में आप देखेंगे बंगाल विभाजन और बहिष्कार आंदोलन होता है। और उत्तर भारत में रावलपिंडी, मुल्तान, कांगड़ा और हरिद्वार में स्वदेशी आंदोलन ने खूब जोर पकड़ा था। उदारवादियों द्वारा बंगाल विभाजन का विरोध, ये आप देखिए 1903 से 1905 के बीच की बात है। इस काल में उदारवादी जिन्होंने बंगाल विभाजन के के विरोध में सक्रिय भूमिका निभाई, उनमें आप देखेंगे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, के के मित्रा और पृथ्वी चंद राय प्रमुख थे। उदारवादियों ने सरकार के इस निर्णय को के विरोध में सरकार को प्रार्थना पत्र सौंपे, सभाएं आयोजित की, निंदा प्रस्ताव पारित किए और हितवादी, संजीवनी, बंगाली जैसे पत्रों के माध्यम से बंगाल विभाजन का विरोध भी किया इन्होंने। और आप देखेंगे कि उदारवादियों का उद्देश्य था कि भारत और इंग्लैंड में शिक्षित भारतीयों के माध्यम से एक ऐसा जनमत तैयार किया जाए जो बंगाल विभाजन के निर्णय को वापस लेने हेतु अंग्रेज सरकार पर दबाव डाल सके। और किंतु भारतीयों के विरोध स्वर की अपेक्षा करते हुए, उपेक्षा करते हुए भी सरकार ने जुलाई 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा कर दी और घोषणा के कुछ दिनों के भीतर ही लगभग पूरे बंगाल में विरोध सभाएं आयोजित की गई हैं। विरोध हुआ। इन सभाओं में सबसे पहले विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का निर्णय लिया गया और 7 अगस्त 1905 को बंगाल विभाजन के विरोध में कलकत्ता के टाउन हॉल में एक विशाल प्रदर्शन आयोजित किया गया और जहां से स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ होने की करने की घोषणा की गई थी। इसके पश्चात राष्ट्रवादी नेताओं ने बंगाल के विभिन्न भागों का दौरा किया। लोगों ने मैनचेस्टर के कपड़ों, लिवरपूल के बने नमक का बहिष्कार करने का आग्रह भी किया गया। और तो इस तरह से आप देखिए कि आपका बंगाल विभाजन पर ये प्रतिक्रिया रही। 16 अक्टूबर 1905 को जब बंगाल विभाजन विधिवत रूप से लागू होता है, कब? 16 अक्टूबर 1905 को, तो आंदोलनकारियों ने यह दिन शोक दिवस के रूप में मनाया। किसने? शोक दिवस के रूप में। और लोगों ने बेत रखे, गंगा में स्नान किया, नंगे पांव पदयात्रा करते हुए वंदे मातरम गीत भी गाया। और कालांतर में वंदे मातरम गीत भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सबसे मुख्य गीत बन गया। उस समय विभाजित बंगाल के दोनों भागों के लोगों ने आपसी एकता प्रदर्शित करने हेतु एक दूसरे के हाथों में राखियां भी बांधी। और इसी दिन आप देखेंगे सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने एक विशाल जनसभा को संबोधित किया, जो स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित संभवतः अब तक की सबसे विशाल जनसभा थी। और जनसभा में शामिल प्रदर्शनकारियों ने बंगाल विरोधी अभियान चलाए चलाने के लिए चंदे के रूप में पचास हजार रुपये एकत्रित भी किए। और आप देखेंगे शीघ्र यह विरोध प्रदर्शन बंगाल से निकलकर भारत के अन्य भागों में भी फैल गया। और पूना बम्बई में इस आंदोलन का नेतृत्व Bal Gangadhar Tilak ने किया, जबकि पंजाब में लाला लाजपत राय ने और अजीत सिंह ने, और दिल्ली में सैयद हैदर रजा ने, और मद्रास में आप देखेंगे चिदम्बरम पिल्लई ने इसे नेतृत्व प्रदान किया। कांग्रेस की स्थिति की बात करें तो 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में दो प्रस्ताव पारित हुए। एक तो कर्जन की प्रतिक्रियावादी नीति नीतियों और बंगाल विभाजन की आलोचना का, और दूसरा बंगाल में बंग भंग विरोधी अभियान स्वदेशी अभियान को समर्थन देने का। इन दो प्रस्तावों को भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। गोपाल कृष्ण गोखले इस समय अध्यक्ष थे। और इस संबंध में उग्रवादी राष्ट्रवादी यथा बंगा Bal Gangadhar Tilak, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष का मत था कि विरोध अभियान का प्रसार बंगाल से पूरे भारत में हो और इसे विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार तक ही सीमित न रखकर इसे स्वतंत्रता प्राप्ति का उपकरण बनाया जाए। और आप देखिए कि नरमपंथी थे जो, वो चाहते थे कि धीरे धीरे सब कुछ हो, एकाएक कुछ नहीं मिल सकता है, लेकिन एकाएक आप देखिए आज़ादी चाहते थे, स्वतंत्रता चाहते थे। और इस समय कांग्रेस में नरमपंथियों का प्रभुत्व था और वे इसे बंगाल के बाहर चलाए जाने के पक्ष में भी नहीं थे। 1906 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन कलकत्ता में होता है और इस अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में कांग्रेस ने प्रस्ताव पारित किया और कांग्रेस का लक्ष्य इंग्लैंड या अन्य उपनिवेशों की तरह स्वशासन या स्वराज है। और धीरे धीरे उदारवादियों और उग्रवादियों विभिन्न विषयों पर मतभेद बढ़ने लगे और जिनकी जिन्हीं का रिजल्ट रहा है कि 1907 के सूरत अधिवेशन में आपको दिखाई देगा, जब कांग्रेस दो धड़ों में विभक्त हो गई और इस विभाजन का स्वदेशी अभियान और अन्य तत्कालिक आंदोलनों पर गंभीर प्रभाव भी पड़ा उस समय।
उग्रवादी राष्ट्रवादियों की गतिविधियां अगर आप देखें तो राष्ट्रवादियों ने बंग भंग को राष्ट्रीय चुनौती के रूप में स्वीकार किया और सारे बंगाल में जनसभाएं हुई। और आप देखेंगे कि हुई और तिलक, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय, अरविंद घोष ने कई स्थानों पर विदेशी वस्तुओं की दुकानों का के समक्ष धरना प्रदर्शन भी किया और साथ में ही विदेशी वस्तुओं की सार्वजनिक रूप में होली जलाई और स्वदेशी वस्तुओं के प्रचार हेतु समितियां बनाई गईं। नेताओं ने स्कूल लोगों से स्कूलों, कॉलेजों, सरकारी कार्यालयों, सरकारी सेवाओं, न्यायालयों, व्यवस्थापिकाओं, व्यवस्थापिका सभाओं, नगरपालिकाओं, राजकीय उपलब्धियों इत्यादि का बहिष्कार करने की अपील की। और इस अवसर पर अरविंद घोष ने कहा कि शासन संचालन को अवरुद्ध कर दें, ऐसे किसी भी कार्य या प्रयत्न से दूर रहें जिसमें इंग्लैंड के व्यापार वाणिज्य को लाभ पहुंचाना हो या तथा भारत का आर्थिक शोषण होता हो। उन्होंने लोगों से आह्वान किया कि वे एकजुट होकर अंग्रेजी शासन तंत्र को असफल बनाने हेतु आगे आए और उग्र राष्ट्रवादियों ने बंग भंग विरोधी आंदोलन और स्वदेशी अभियान को जन आंदोलन का स्वरूप देने का प्रयत्न किया और उपनिवेशी शासन से भारत को आज़ादी मिले का नारा भी दिया। और अरविंद घोष ने स्पष्ट किया कि राजनीतिक स्वतंत्रता ही राष्ट्र की जीवन सांसें हैं। और इस तरह से आप देखेंगे गरमपंथियों ने भारतीय स्वतंत्रता की अवधारणा को राष्ट्रीय राजनीति का मुख्य लक्ष्य लक्ष्य बना दिया। और संघर्ष का नया स्वरूप आपको देखने को मिलेगा इसके बाद। उग्रवादी राष्ट्रवादियों ने भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान संघर्ष को एक नया रूप स्वरूप दिया। उन्होंने विरोध कार्यक्रमों, विचारधाराओं, रूप को एक नए आयाम से जोड़ा। उन्होंने जुझारू राष्ट्रवाद का प्रचार किया और नरमपंथियों की अवधारणा को पूर्णतः नकार दिया। और इस अभियान के तहत संघर्ष के जो विभिन्न तरीके अपनाए गए वे इस तरह से थे। किस तरह से थे? इसमें आप देखेंगे विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार की बात कर लीजिए। इसके अंतर्गत आप देखेंगे विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, विदेशी वस्तुओं की होली जलाना, विदेश में निर्मित नमक और चीनी का बहिष्कार करना, विदेशी वस्तुओं के प्रयोग वाले धार्मिक विवाह समारोह का बहिष्कार करने हेतु ब्राह्मणों से अपील करना, धोबियों द्वारा विदेशी कपड़े धोने से इनकार करने का आग्रह किया गया, जैसे कार्यक्रम शामिल थे इसमें। और यह कार्यक्रम अत्यंत लोकप्रिय हुआ और इसे राजनीतिक स्तर पर अत्यंत सफलता भी मिली। और जनसभाओं और विरोध प्रदर्शन के जरिए आप देखिए ये दोनों माध्यम इस अभियान के दौरान अत्यंत लोकप्रिय हुए। जनसंख्या के काफी बड़े हिस्से ने इसमें सक्रिय भागीदारी निभाई। सौ स्वयंसेवी संगठनों और समितियों का गठन। इस अभियान में समितियों और विभिन्न स्वदेशी संगठनों का जन सहयोग के अत्यंत सशक्त एवं लोकप्रिय संसाधनों के रूप में, संस्थाओं के रूप में उभरे। वारी बारी साल में अश्विनी कुमार दत्त की स्वदेशी बांधव समिति इस प्रकार की एक अत्यंत लोकप्रिय समिति थी।
और इस समितियों ने जन सामान्य में राजनीतिक चेतना का प्रसार किया। समितियों द्वारा जन जागरण हेतु विभिन्न प्रकार के तरीके अपनाए जाने लगे थे, जिनमें व्याख्यानों का आयोजन, स्वदेशी गीतों का गायन, आप देखिए कार्यकर्ताओं को नैतिक और शारीरिक प्रशिक्षण, अकाल और महामारी जैसी प्राकृतिक आपदाओं के समय सामाजिक सहयोग, नए स्कूल की स्थापना और स्वदेशी दस्तकारी हेतु प्रशिक्षण इत्यादि प्रमुख इसमें शामिल थे। परंपरागत और लोकप्रिय उत्सवों का जुझारू राष्ट्रवादी भावनाओं के प्रसार में उपयोग। उग्रवादी राष्ट्रवादियों ने विभिन्न परंपरागत और लोकप्रिय उत्सव मेलों का प्रयोग जनाधार बढ़ाने, राजनीतिक चेतना के प्रचार प्रसार में किया। उदाहरण के लिए जैसे आप देखिए तिलक साहब ने गणपति और शिवाजी उत्सव न केवल महाराष्ट्र बल्कि बंगाल में भी स्वदेशी अभियान का एक प्रमुख माध्यम बन गया है। और बंगाल में परंपरागत लोक नाट्यशालाओं का प्रयोग भी इस अभियान को लोकप्रिय एवं सफल बनाने में किया गया। आत्मविश्वास या आत्मशक्ति की भावना प्रबल। इस भावना के प्रसार से राष्ट्रीय प्रतिष्ठा और विश्वास की भावना को बल मिला। गांव का सामाजिक और आर्थिक पुनर्जन्म हुआ और इसके तहत विभिन्न सामाजिक सुधार कार्यक्रम और अभियान चलाए गए, जिसमें जाति प्रथा का विरोध, बाल विवाह पर रोक, दहेज प्रथा का विरोध, मद्य निषेध इत्यादि शामिल थे। इसमें स्वदेशी और राष्ट्रीय शिक्षा कार्यक्रम रविन्द्रनाथ टैगोर के शांति निकेतन से प्रेरणा लेकर कलकत्ता में, किसमें, कलकत्ता में नेशनल कॉलेज खोला गया और अरविंद घोष इसके प्रधानाचार्य नियुक्त किए गए। और शीघ्र ही देश के कई अन्य भागों में नेशनल स्कूल और कॉलेज कॉलेजों की स्थापना की गई। साहित्यिक और वैज्ञानिक एवं तकनीकी शिक्षाओं को संगठित करने हेतु 15 अगस्त 1906 को नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना की गई और जिससे देशवासियों में राष्ट्रीय दृष्टिकोण विकसित किया गया और समाचार पत्रों के माध्यम से शिक्षा के प्रसार को, प्रचार को प्रोत्साहित किया गया। तकनीकी शिक्षा के विकास के लिए बंगाल तकनीकी संस्थान की स्थापना की गई और मेधावी छात्रों का उच्च तकनीकी शिक्षा प्राप्त करने हेतु जापान भेजने की व्यवस्था की गई। और आप देखेंगे इसमें स्वदेशी एवं भारतीय उद्योगों को बढ़ावा, प्रोत्साहन की बात की गई। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन के कारण भारतीय उद्योगों को अत्यधिक प्रोत्साहन मिला। अनेक कपड़ा मिल, साबुन और माचिस की फैक्ट्रियां, हथकरघा कारखाने, Bank एवं बीमा कंपनियां खोली गईं। आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय ने प्रसिद्ध बंगाल केमिकल स्वदेशी स्टोर की स्थापना की और इस समय भारतीय व्यापारियों में व्यवसायिक कारोबार की अपेक्षा देशभक्ति का उत्साह अधिक देखने को मिला। सांस्कृतिक जगत पर का प्रभाव। इस काल में महान राष्ट्रवादी यथा रविन्द्रनाथ टैगोर, रजनीकांत सेन, द्विजेंद्र लाल राय, मुकुंद दास, सैयद अबू मोहम्मद, इन सभी ने अनेक राष्ट्रवादी कविताओं, गीतों की रचना की और जिससे भारतीयों को अभूतपूर्व प्रेरणा मिली। और इस अवसर पर रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित आमार सोनार बांग्ला नामक प्रसिद्ध गीत से कालांतर में जो बांग्लादेश का स्वतंत्रता आंदोलन को अभूतपूर्व प्रेरणा दी और बांग्लादेश ने इसे राष्ट्रगान के रूप में अपनाया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
चित्रकला के क्षेत्र में अव-, अवनींद्र नाथ टैगोर ने विक्टोरियन प्रकृतिवाद के वर्चस्व को तोड़ दिया और मुगल, अजंता और राजपूत काल की चित्रकला से प्रेरणा लेकर अनेक राष्ट्रवादी चित्रों का निर्माण किया। प्रसिद्ध भारतीय कला मर्म, मर्मज्ञ नंदलाल बोस ने भारतीय कला के प्रोत्साहन में महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने उन्नीस सौ, उन्हें 1907 में स्थापित Indian society of oriental art की प्रथम छात्रवृत्ति पाने का गौरव भी हासिल हुआ। विज्ञान के क्षेत्र में जगदीश चंद्र बोस, प्रफुल्ल चंद्र राय और अन्य वैज्ञानिकों के अनेक महत्वपूर्ण अन्वेषण किए जिनकी न केवल भारत में बल्कि पूरे विश्व में प्रशंसा की गई। ये मूल्यांकन देख लीजिए। स्वदेशी आंदोलन अनेक उतार चढ़ाव से गुजरा और इसकी कुछ उपलब्धियां अवसर रही हैं, पर अपनी कुछ सीमाओं के कारण यह व्यापक रूप से ना ले सका, व्यापक रूप ना ले सका। और जैसा कि आप सभी पहले भी बताया कि आप देखिए एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरह आप देखिए इसमें कुछ मिला भी लेकिन पूरी तरह से नहीं मिला है, उसमें कमियां क्या रह गई। स्वदेशी आंदोलन उपनिवेशवाद के खिलाफ पहला सशक्त राष्ट्रीय आंदोलन था और इसने एक ऐसे आंदोलन की शुरुआत की जिसने राष्ट्रीय आंदोलन के सामाजिक आधार को मजबूत बनाया और ऐसे लोगों को जोड़ा जो अब तक इसके अंग नहीं थे। विद्यार्थियों, महिलाओं, निम्न मध्यम वर्गीय भागीदारी बाद के चरण में गांधीवादी आंदोलन में दृष्टि अब होती है। यानी कि आप देखिए महिलाओं को, विद्यार्थियों को, निम्न स्तरीय जो वर्ग थे उन्हें भी इसमें शामिल किया, तो ये तो उपलब्धि हो गई। स्वदेशी आंदोलन ने आत्मनिर्भरता और आत्मशक्ति का नारा दिया और आंदोलनकारियों का मानना था कि सरकार के खिलाफ संघर्ष चलाने के लिए जनतंत्र में स्वावलंबन की भावना भरनी बहुत जरूरी है। इसके लिए दो प्रमुख उपकरण बने, स्वदेशी उद्योग और राष्ट्रीय शिक्षा। स्वदेशी उद्योगों के विकास के युग में हमें विभिन्न क्षेत्रों में शुरुआत देखते हैं, विशेषकर हैंडलूम स्तर पर नया कपड़ा उद्योग, साबुन, माचिस इत्यादि के कारखाने, Bank व बीमा कंपनियां भी प्रारंभ हुई और यह महज देशभक्ति के कारण प्रारंभ हुई और इनसे ज़्यादातर इकाइयां आवश्यक व्यापारिक ज्ञान के अभाव में समाप्त हो गईं और कुछ कारखाने जैसे पीसी राय को बंगाल केमिकल फैक्ट्री अवश्य सफल रही। और स्वदेशी शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य हुए, विशेषकर राष्ट्रीय नियंत्रण के तहत जनता के लिए साहित्यिक, वैज्ञानिक, तकनीकी शिक्षा हेतु एक राष्ट्रीय शिक्षा परिषद का गठन हुआ। कई जगहों पर राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना हुई। बंगाल में बंगाल नेशनल कॉलेज शांति निकेतन की तर्ज पर स्थापना हुई इसकी। इसके प्राचार्य अरविंद घोष बने। शिक्षा को व्यापक बनाने हेतु देसी भाषाओं भाषाएं शिक्षा का माध्यम बनाई गई और तकनीकी शिक्षा के लिए बंगाल इंस्टीट्यूट की स्थापना भी हुई। चंदा इकट्ठा कर कोष बनाया गया जिसमें छात्रों को ऊंची शिक्षा के लिए जापान भेजा सके। और उसके बाद आप देखेंगे सांस्कृतिक जीवन पर भी स्वदेशी आंदोलन का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा, विशेषकर साहित्य, कला और विज्ञान के क्षेत्र पर। साहित्य के क्षेत्र में कला साहित्य विशेषकर काव्य के लिए इस युग का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। रविन्द्रनाथ टैगोर, रजनीकांत सेन, द्विजेंद्र नाथ द्विजेंद्र लाल राय, मुकुंद दास इत्यादि द्वारा विभिन्न रचनाएं आई। टैगोर द्वारा रचित अमार सोनार बंगला बंगाली राष्ट्रवाद का प्रतीक बना, जो कालांतर में आप देखेंगे उन्नीस सौ इकहत्तर में बंगाल की स्वतंत्रता के बाद वहाँ का राष्ट्रीय गीत भी बन गया। और पहले आपको बता दूं कि बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। उन्नीस सौ इकहत्तर में आप देखते हैं कि जो लड़ाई हुई थी ना भारत पाकिस्तान के बीच बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर, उस समय ये आज़ाद हुआ था। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। इसके अलावा इस समय प्रचलित बंगला लोक संगीत में पर स्वदेशी आंदोलन की गहरी छाप भी पड़ी। तमाम लोक कथाएं भी लिखी गई, जैसे दक्षिणारंजन मित्र मजूमदार की ठाकुर मार झोली, जो आज भी बंगाल में प्रसिद्ध है। और कला के क्षेत्र में अवनींद्र नाथ टैगोर ने पश्चिमी प्रभाव से मुक्त होकर शुद्ध भारतीय विषयों से प्रेरणा ली और इसके लिए उन्नीस सौ छह में Indian Society of Oriental Art की स्थापना हुई और इसकी पहली छात्रवृत्ति नंदलाल बोस को मिली थी। और यह प्रभाव विज्ञान के क्षेत्र में भी देखा दिखा जब जगदीश चंद्र बसु और प्रफुल्ल चंद्र राय ने महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की। और परंतु उपयुक्त उपलब्धियों के बावजूद यह आंदोलन जल्द ही बिखर गया। इसके क्या कारण थे, एक कारण भी आपको याद रखना है, ठीक है। व्यापक सांप्रदायिक एकता का अभाव। यद्यपि स्वदेशी आंदोलन के साथ मुस्लिम भागीदारी दिखती है, लेकिन वह व्यापक नहीं थी, यानी कि कम थी। अधिकतर मुसलमान, विशेषकर खेतीहार मुस्लिम, इनसे अलग विलग रहे। और इसका महत्वपूर्ण कारण अंग्रेजी सरकार द्वारा हिंदू मुस्लिम खाई को बढ़ावा देना था और विशेषकर बंगाल की तत्कालीन सामाजिक आर्थिक व्यवस्था, जिसमें बंगाल के अधिकतर हिंदू भूस्वामी थे जबकि मुसलमान खेतीहर मजदूर थे, इनको तुरंत प्रदान किया गया। और आप देखेंगे अंग्रेजों की पहल पर ही मुसल मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, जिसने जिसने स्वदेशी आंदोलन का विरोध किया। और इसमें कुछ योगदान स्वदेशी आंदोलन के दौरान जनचेतना को बढ़ावा देने हेतु प्रयुक्त ऐसे पारंपरिक रीति रिवाजों, त्योहारों, संस्थाओं का सहारा लेना भी रहा। और आंदोलनकारियों द्वारा इसका इस्तेमाल ईमानदारी से किया, ईमानदारी से बिना किसी विद्वेष के अपने लक्ष्य प्राप्ति हेतु किया गया। लेकिन सरकार की अलगाव नीति ने इसको कुप्रभाव भी पैदा किया और अंततः उन्नीस सौ सात में हिंदू मुस्लिम दंगे होने शुरू हो गए। और सरकार भी दमन की नीति भी आंदोलन की समाप्ति का कारण बनी। सार्वजनिक सभाओं, प्रदर्शनों, प्रेस पर प्रतिबंध लगाए गए। आंदोलन समर्थक छात्रों को स्कूलों से निकाला गया। सरकारी नौकरियों के दरवाजे इनके लिए बंद कर दिए गए और इन पर जुर्माना किया गया। और फलता लंबे समय तक आंदोलन को चलाने के लिए ऊर्जा नहीं बची। और आप देखिए, जब नौकरी कह दिया जाए कि अगर आप आंदोलन करते हैं तो आपको स्कूल से, कॉलेज से निकाल दिया जाएगा, आपको नौकरी नहीं मिलेगी, तो आज के समय में आप देखिए कि छात्र डर जाते हैं। इसके अलावा उन्नीस सौ सात में कांग्रेस के सूरत विभाजन ने नेतृत्व की ऊर्जा भी समाप्त कर दी और जहां नरमपंथी अलग हो गए और वहीं गरमपंथी में तिलक को छह साल की कैद, अजीत सिंह व लाला लाजपत राय को निर्वासन दंड, विपिन चंद्र पाल अरविंद घोष द्वारा सक्रिय राजनीति से संन्यास ने संपूर्ण आंदोलन को नेतृत्वविहीन कर दिया। और इसके अलावा आंदोलन के पास अपना कोई प्रभाव, प्रभावी संगठन नहीं था, जो किसी भी आंदोलन की दीर्घ जीविता के लिए अनिवार्य शर्त होती है। साथ ही आंदोलन की व्यापक, व्यापकता अधिकांश शहरी क्षेत्रों तक सीमित रही व इनका, इसका प्रसार ग्रामीण क्षेत्रों तक नहीं हो पाया और ऐसे में एक समय बाद आंदोलन में ठहराव तो आना ही था। और इस तरह से आप देखेंगे कि आपका जो आंदोलन था ये खत्म हो जाता है। और हम लोगों ने इस चैप्टर को भी बहुत ही अच्छे से पढ़ लिया है, नरमपंथ और गरमपंथ आंदोलन के बारे में। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। हम लोग अगली क्लास में प्रथम विश्व युद्ध की जो राजनीति रही है 1913 से आप देखिए 1919 के लगभग, इसके बारे में बात करेंगे हम लोग, ठीक है। और कोई आपकी सवाल हो, जो कुछ सलाह हो, सुझाव हो तो आप लोग ज़रूर नीचे बता सकते हैं, ठीक है। आप लोग पढ़िए, मेहनत करिए, हम लोग मिलते हैं।